हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब? मैं नीतीश वर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का जोश बैच के अंदर। तो बेटा हाउस द जोश, we are on this last of this like your series of this Bihar board series and हम लोग बेटा लास्ट पर आ चुके हैं। आई होप आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी हुई होगी। तो बेटा आज हम लोग लेके आए हैं आपके लिए एक PYQ सेशन सिर्फ और सिर्फ optics का, क्योंकि optics की वेटेज बहुत ज्यादा है आपके पेपर के अंदर, नियरली 32 मार्क्स के आसपास। सो, इसका PYQ सेशन बेटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, इसके लिए आप पूरा तैयार है हम लोग। सो, बेटा यहाँ पर हम लोग बात करेंगे जितने भी PYQs आपके आए हुए हैं 2021 में, 18 में, 19 में एंड 17 में। एंड उसके बाद तो क्योंकि पैटर्न भी चेंज हो गया है तो बेटा उससे ज़्यादा पुराने को करने का सेंस है नहीं। सो, बाकी सारी चीज़ें आपकी थ्योरी में आपके लेक्चर के अंदर कवर हो जाएंगी एंड लेकिन यहाँ पर हम लोग कवर करेंगे सारे के सारे PYQs, ठीक है। सो, जो भी आपके डेरिवेशंस होंगी, जो भी आपके वन टू मार्कर क्वेश्चंस हैं या आपके ऑब्जेक्टिव्स हैं, वो सारे हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो बेटा जोश को बरकरार रखें एंड आपका पेपर आने वाला है। So all the very best and आपके एक तारीख से स्टार्टिंग है। सो, चलिए बच्चों शुरुआत करते हैं। सो, गोल क्या रहेगा बेटा आज से? गोल रहेगा PYQs of the optics series, ठीक है, optics का, यानी कि we are including both ray optics भी इंक्लूड कर रहे हैं एंड वेव optics भी इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल, the image formed by the objective lens of a compound microscope. अब एक जो कंपाउंड माइक्रोस्कोप होता है उसका जो ऑब्जेक्टिव लेंस है वो कैसी इमेज फॉर्म करता है? तो बेटा सवाल को ध्यान से पढ़ लेना, क्या कंपाउंड माइक्रोस्कोप की फाइनल इमेज की बात तो नहीं कर रहा या कंपाउंड इमेज की आपके ऑब्जेक्टिव बात कर रहा है जैसे यहां पर, तो इस बात का वहां पर ध्यान रखना, ठीक है। सो, कुछ इस तरीके से होता है कि यहां पर आपके पास होता है कि आपका ऑब्जेक्टिव लेंस एंड यहां पर कहीं होता है आपके पास ऐसा आईपीस, क्लियर, लाइक दिस, इस तरीके से। एंड लेट्स से कि यहां पर कोई एक ऑब्जेक्ट है, यहां पर कोई एक ऑब्जेक्ट है इस तरीके से, पैरेलल आएगा तो कहीं कन्वर्ज करेगा, तो लाइट यहां से एक लाइट आएगी इस तरीके से, रे आएगी एंड वो कुछ इस तरीके से जाएगी लाइक दिस। ऑप्टिकल सेंटर से जो लाइट जाती है वो एज इट इज पास हो जाती है, वो बिल्कुल अनडेविएटेड जाती है, ठीक है। कैसे जाती है? अनडेविएटेड। कहां से पास करती हुई? ऑप्टिकल सेंटर से। तो यहां से सीधी जाएगी इस तरीके से, जहां पर ये दोनों रे इंटरसेक्ट कर रही हैं ये इमेज बन जाएगी किसकी? जो आपके ऑब्जेक्टिव से बनी है। क्या बनी है? ऑब्जेक्टिव से। So this is the image formed by this objective, ठीक। एंड ये डिस्टेंस हो जाएगा इसका we not, ये डिस्टेंस हो जाएगा we not. Now image देखो कैसे बनी है, क्या पूछा हमसे, इमेज कैसे फॉर्म होती है। अब इमेज जो फॉर्म होती है वो देखो कैसे हो रही है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे है तो मतलब इन्वर्टेड है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे है तो मतलब कैसी है, इन्वर्टेड है। ये क्या है? This is the image, image by by objective lens, ठीक है, उसकी बात कर रहे हैं, image formed by this objective lens. Clear? तो पहली कैसी है, इन्वर्टेड है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनती है। जब भी प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे कोई चीज बनेगी तो इन्वर्टेड, ऊपर बनेगी तो इरेक्ट। क्लियर? कैसी है, जिस डायरेक्शन में लाइट जा रही है उसी डायरेक्शन में, यानी कि लेंस के लिए क्या हो जाएगा, ये रियल इमेज हो जाएगी। So this will be a real image, real image and magnified image होती है। आप यहां से भी देख सकते हो इसकी हाइट और इसकी हाइट दोनों में फर्क है, तो that means क्या है, मैग्नीफाइड इमेज बनती है। कैसी बनती है, inverted, real and magnified. Clear? कैसी बनती है, इन्वर्टेड, रियल एंड मैग्नीफाइड। तो ऑप्शन के हिसाब से देखो कौन सा सही हो जाएगा। सो, पहला ऑप्शन वर्चुअल एंड डिमिनिश गलत, तीसरा ऑप्शन रियल एंड लार्ज, और यही हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो यानी कि ऑप्शन थ्री आपका सही हो जाएगा। इन्वर्टेड, रियल और मैग्नीफाइड, वर्चुअल गलत, रियल सही लेकिन डिमिनिश नहीं होती, मैग्नीफाइड होती है, तो इसलिए ऑप्शन गलत। क्लियर? अच्छा, इस रे को अगर मैं कंप्लीट करूं डायग्राम को तो बेटा ये कुछ इस तरीके से बनेगा। अब यहां से ये ऐसे चला जाएगा इधर की तरफ, ऐसे चला जाएगा लाइक दिस, एंड इसको कहीं पीछे एक्सटेंड करोगे, इसको कहीं पीछे एक्सटेंड करोगे लाइक दिस, इस तरीके से, इस तरीके से, सो ये आपकी इमेज बन जाती है ऐसे, ठीक है, इस तरीके से लाइक दिस, ठीक है, इस तरीके से ये आपकी इमेज बन जाती है। एग्जैक्टली वहीं पे नहीं बनती, आगे पीछे कहीं भी बन सकती है। अब ये कैसी बनी, ये आपका ऑब्जेक्टिव था, this is the objective, this is the objective lens, and ये कैसा है, this is your eyepiece, this is your eyepiece. Now यहां पर अगर आप देखो तो कैसी बन रही है, वर्चुअल इमेज है, ठीक है, कैसी इमेज है, वर्चुअल इमेज है, पीछे एक्सटेंड करके बना रहे हो क्योंकि रेज का पीछे एक्सटेंड कर रहे हो, एंड कैसी है, इन्वर्टेड है, वर्चुअल, इन्वर्टेड एंड मैग्नीफाइड। तो आईपीस के लिए कैसा हो जाता है, सो बेटा आईपीस के लिए कैसा हो जाता है, आईपीस के लिए हो जाती है वर्चुअल, वर्चुअल, इनलार्ज, कैसी, enlarge and inverted, and inverted. Clear? इस तरीके से बनती है। तो ये बेटा आपका कंपाउंड माइक्रोस्कोप। यहां पर एक और चीज ऑब्जर्व करने वाली क्या है कि जो फोकल लेंथ होती है ऑब्जेक्टिव की बेटा वो कम होती है किससे, आईपीस से, ठीक है, आईपीस से फोकल लेंथ क्या होती है उसकी कम होती है, यानी कि एफ नॉट जो होता है वो क्या होता है, छोटा होता है किससे, एफ ई से। एंड यही उल्टा होता है किसके अंदर, टेलीस्कोप के अंदर, ठीक है, टेलीस्कोप में क्या होता है, ये उल्टा हो जाता है, एफ नॉट बड़ा हो जाता है एफ ई से। तो ऐसे ही छोटे-छोटे सवाल हैं, छोटी-छोटी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। बहुत ज्यादा डेप्थ का सवाल नहीं आएगा, लेकिन हाँ बेसिक कंसेप्चुअल सवाल बहुत सारे आएंगे, ठीक है।
So the correct answer is option 3, that is real and enlarge. Clear? चलिए next, a convex lens is dipped in a liquid. एक कॉन्वेक्स लेंस है जिसको आपने डिप किया है एक लिक्विड के अंदर, whose refractive index is equal to the refractive index of material of lens. जिस मटेरियल का आपका लेंस बना हुआ है उसी मटेरियल, उसी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर आपके पास एक लिक्विड है एंड उसके अंदर आपने लेंस को डुबो दिया है, आपने डिप कर दिया है। तो then its focal length will be, तो उसकी फोकल लेंथ क्या होगी? तो समझिए एक बात कि आपकी जो फोकल लेंथ होती है that is one by F, that is equal to refractive index of the glass जिसका आपका लेंस बना हुआ है divided by refractive index of medium जिस मीडियम में वो लेंस रखा हुआ है, minus one minus one into one by R one minus one by R two. ये होता है आपका lens formula, I can say lens maker formula. Clear? जहां पर म्यूजी क्या है? Mu g is refractive index of material of glass, material of lens. जिस भी चीज का लेंस बना हुआ है उसका refractive index, and mu M क्या हो जाएगा? म्यू एम हो जाएगा refractive index of medium, of medium in which, in which, in which lens is placed, in which lens is placed. Clear? अब एक बात देखो, इसने कहा है कि दोनों बराबर हो गए, दोनों क्या हो गए? बराबर हो गए। अगर दोनों बराबर हो गए तो इसका मतलब ये दोनों कैंसिल आउट कर देंगे और वन माइनस वन क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। सो अंडर कंडीशन, कंडीशन क्या गिवन है हमें? हमें गिवन है mu g this is equal to mu m, तो that means I can write one by F this will be equal to zero, क्योंकि mu g by mu m क्या हो जाएगा? वन, एंड वन माइनस वन क्या हो जाएगा? जीरो, एंड जीरो इंटू समथिंग क्या हो जाएगा? जीरो। तो इसका मतलब वन बाई एफ क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा, and one by F zero, तो इसका मतलब फोकल लेंथ क्या हो जाएगी? That will be equal to one by zero, that is infinite. क्या हो जाएगी? इनफाइनाइट। तो दैट मींस ऑप्शन टू जो है वो हो जाएगा सही, बिकम्स इनफाइनाइट। एंड इस केस में पावर कितनी हो जाएगी? पावर क्या होती है? वन बाई एफ, एंड अगर फोकल लेंथ इंफिनिटी हो गई तो पावर क्या हो जाएगी? जीरो। क्लियर? पावर होती है बेटा one by F, so one by infinite क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो यहीं पे दूसरा सवाल ये बन सकता है कि यार उसकी पावर क्या होगी लेंस की, अगर मैं एक लेंस को डिप कर देता हूं एक मीडियम के अंदर जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उस लेंस के मटेरियल के बराबर है, तो उस केस में पावर क्या हो जाएगी? Power will be zero and focal length will be infinite. Clear?
चलिए अगला सवाल, critical angle for a light moving from medium 1 to medium 2 is theta. The speed of light in medium 1 is v, then the speed in medium 2 is, तो स्पीड क्या होगी? अच्छा बेटा एक बात और, उसी सवाल पे वापस आते हैं एक बार, ठीक है, उसी सवाल पे फिर से वापस आते हैं। अब यहाँ पर देखो इन्होंने इक्वल रखा था तो ये वाला केस बन गया। अगर ज्यादा हो या कम हो उस केस में क्या होगा इसके बारे में बात कर ही लेते हैं, हम तो कर ही रहे हैं तो। सो देखो अगर लेट सपोज हम लिखते हैं कि one by F this is equal to mu g by mu m minus one minus one one by R one minus one by R two. तो ध्यान से सुनो, अब देखो अगर म्यू जी बड़ा होगा म्यू एम से, यानी कि जिस मीडियम में आपने लेंस को रखा है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स छोटा है और जिस मटेरियल से आपने लेंस को बनाया है वो ज्यादा है, ये कंडीशन है। तो इसका मतलब क्या है, उस केस में क्या होता है, nature of lens retains, remains same, ठीक है, रिमेन्स सेम। मटेरियल का, लेंस का नेचर नहीं बदलता है। कब? जब आपका ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उस मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से बड़ा होता है तो, ठीक है। दूसरा केस, अगर mu g less than mu m हो जाए, मतलब मीडियम बड़ा हो जाए, मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बड़ा हो जाए, ग्लास का छोटा हो जाए, उस केस में क्या होगा? उस केस में क्या होगा भाई, नेचर जो है वो रिवर्स हो जाएगा, विपरीत हो जाएगा। नेचर विल रिवर्स, नेचर जो है बेटा वो चेंज हो जाएगा, रिवर्स कर जाएगा। रिवर्स कर जाएगा मतलब सर अगर मेरे पास कन्वर्जिंग लेंस है यानी कि कॉन्वेक्स लेंस होगा तो वो डाइवर्जिंग की तरह बिहेव करेगा। नेचर रिवर्स का मतलब क्या है? नेचर रिवर्स का मतलब क्या है कि कन्वर्जिंग वाला जो लेंस होगा, कन्वर्जिंग लेंस वो बिहेव करेगा डाइवर्जिंग की तरह, वो बिहेव करेगा डाइवर्जिंग की तरह, और डाइवर्जिंग बिहेव करेगा कन्वर्जिंग की तरह। क्लियर? डाइवर्जिंग बिहेव करेगा कन्वर्जिंग की तरह, ठीक इस तरीके से। अगर कन्वर्जिंग होगा तो वो डाइवर्जिंग की तरह, डाइवर्जिंग होगा तो कन्वर्जिंग की तरह। नेचर रिवर्स हो जाता है अगर आप एक मीडियम के अंदर लेंस को रखते हो और उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, ज्यादा है as compare to your glass जिससे आपका लेंस बना है। क्लियर? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है बेटा, याद रखना इस बात को कि आपका क्या रहेगा मटेरियल, मीडियम क्या रहेगा, ठीक है। अच्छा, और तीसरा केस तो हम देख ही चुके हैं कि अगर म्यू जी बराबर हो जाए म्यू एम के तो, म्यू जी बराबर हो जाए म्यू एम के तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगी, focal length become infinite, infinite और पावर कितनी, जीरो, पावर कितनी, जीरो। क्लियर? चलिए अब आ जाते हैं सवाल पे वापस। The critical angle, the critical angle for light moving from medium 1 to medium 2 is theta. But जब भी क्रिटिकल एंगल की बात करोगे ना तो हमेशा ध्यान रखना कि आपका जो लाइट रे है वो मूव करेगी कहां से कहां, that is denser medium to a rarer medium. ठीक है, डेंसर मीडियम से कहां जाएगी, रेयरर मीडियम में जाएगी। ऐसा क्यों होगा सर? क्योंकि बेटा ऐसा इसलिए होगा कि अगर ये मेरे पास एक नॉर्मल है, let's suppose like this, and यहां से लाइट रे इस तरीके से आई, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है एंड इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है। ठीक है, मान लेता हूं कि मैं यार ये वाला रेयरर है, ये वाला रेयरर है और ये वाला क्या है, डेंसर है, मान लेते हैं ऐसा। ठीक है, ऐसा मान लेते हैं। एंड अगर ऐसा है तो एक बात देखो, अगर ऐसा है तो एक बात देखो कि जब रेयर से डेंसर में आती है तो क्या होता है, टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड होगी। कैसे? टुवर्ड्स द नॉर्मल, इधर की तरफ, क्लियर, इधर की तरफ, लाइक दिस। एंड जितना ज्यादा आप एंगल को कम करते जाओगे आपका ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी कम होता जाएगा, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी आपका कम होता जाएगा। एंड जैसे जैसे आप इसको बढ़ाते चले जाओगे, एंगल को बढ़ाते चले जाओगे, ये एंगल भी बढ़ता जाएगा। ठीक है, ये एंगल भी बढ़ता जाएगा। तो जब भी हम लोग बात करेंगे, लेकिन इसके रिवर्स केस की बात करो, इसके रिवर्स केस की बात करते हैं। रिवर्स केस में देखो क्या होगा। In the reverse case let suppose कि आपने ये आपका आई है एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है, and this is your mu one and this is your mu two. अब की बार ये डेंसर है, this is the denser medium, और ये आपका है रेयरर मीडियम, रेयरर मीडियम, ठीक है ना। अब जैसे जैसे एंगल ऑफ इंसिडेंस को बढ़ाओगे, एंगल को बढ़ाओगे, सो लाइट रे कैसे बेंड होगी अब की बार, लाइट रे बेंड होगी away from the normal like this. Rare से डेंसर से रेयर में आ रहे हैं, जब डेंसर से रेयर में आएंगे तो क्या होगा, away from the normal bend होती है। तो नॉर्मल ये रही, उससे अवे बाहर की तरफ जा रही है। जैसे जैसे बढ़ाते जाओगे एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि यार ये जो आपकी एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है, ये जो आपका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है, ये लाइट रे बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे हो जाएगी, इस तरीके से हो जाएगी। यानी कि उस टाइम पर एक एंगल ऐसा आएगा कि जब आपका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो है वो क्या हो जाएगा, वो 90 डिग्री पहुंच जाएगा। क्या हो जाएगा, 90 डिग्री पहुंच जाएगा। क्लियर? अब क्रिटिकल एंगल वही एंगल होता है कि वो एंगल, वो एंगल ऑफ इंसिडेंस जहां पर आपका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो है वो क्या बन जाए, 90 डिग्री बन जाए। So critical angle for light moving from medium 1 to medium 2 is theta. तो ये आपको दे दिया, एंगल मिल गया आपको, थीटा दे दिया, ठीक है। The speed of light in the medium 1 is v, then the speed in medium 2 is, तो स्पीड ऑफ लाइट मीडियम 1 में अगर v है तो स्पीड मीडियम 2 में कितनी होगी, यह सिंपल सी बात बतानी है आपको, ठीक है। नाउ एक बात देखो कि we know that sin C और I can say sin critical angle IC, ठीक है, critical angle IC This will be equal to, याद करने की टेक्निक है बेटा ये, that is a mu rarer divided by mu denser, mu rarer divided by mu denser. क्योंकि क्रिटिकल एंगल तभी आएगा जब आपकी रे जो है वो डेंसर से रेयरर मीडियम में जाएगी। उस हिसाब से अगर मैं इस बात को देखूं, एक बात बताओ, साइन की वैल्यू क्या होती है? हमेशा वन के बराबर या उससे छोटी होती है, ठीक है, वन से बड़ी तो नहीं हो सकती। अगर वन से बड़ी नहीं हो सकती तो इसका मतलब ऊपर वाले का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कभी भी बड़ा हो नहीं सकता। तो सिंपल सी बात ध्यान रखो कि ऊपर हमेशा क्या आएगा, रेयरर मीडियम आएगा, नीचे क्या आ जाएगा, डेंसर आ जाएगा। तो कभी चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ी कौन कहाँ से कहाँ जा रहा है, नहीं पता हमें। हमें क्या करना है, बस ऊपर रेयर लिखना है, नीचे क्या करना है, डेंसर लिखना है। अब इसने कहा कि मीडियम वन से मीडियम टू में जा रहा है, तो इसका मतलब ये आपका डेंसर होगा और ये आपका क्या होगा, रेयरर होगा। क्लियर? एंड अगर ऐसा है तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा mu two by mu one. Clear? Sine C क्या हो जाएगा, that will be equal to mu two by mu one. क्यों? क्योंकि मीडियम वन से मीडियम टू में जा रही है तब क्रिटिकल एंगल आ रहा है। और क्रिटिकल एंगल कब आएगा, जब हमेशा डेंसर से रेयर में जाएगी। रीजन ये रहा। तो डेंसर वाला का यानी कि इसका म्यू वन मान लेते हैं, इसका मान लेते हैं म्यू टू, तो आपको मिल जाएगा mu two by mu one कितना, साइन आई सी, यानी कि साइन थीटा के बराबर। किसके बराबर, साइन थीटा के बराबर। So sine theta. Clear? This is mu two by mu one. Now आपसे स्पीड की बात कर रहा है। सो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की डेफिनेशन कहती है क्या, that is mu is equal to C by V. So अगर मैं पहले मीडियम की बात करूं तो दैट इज म्यू वन, तो स्पीड क्या हो जाएगी, इसके अंदर वी है तो यानी कि mu one equal to C by V. Refractive index की डेफिनेशन क्या कहती है, speed of light in a vacuum divided by speed of light in medium. तो म्यू वन क्या हो जाएगा, सी बाई वी, और म्यू टू क्या हो जाएगा, mu two that will be equal to C by V two. तो यहां से काम करते हैं, mu two by mu one की वैल्यू निकाल लेते हैं। सो यहां से जब mu two by mu one की वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा, so that is mu two by mu one, mu two by mu one, this will be equal to, this will be equal to V by V two. Clear? हमें क्या चाहिए, हमें निकालना है बेटा वी टू, तो वी टू आ जाएगा आपका V into mu one by mu two, और mu two by mu one किसके बराबर है, साइन थीटा के, तो mu one by mu two किसके बराबर हो जाएगा, वन बाई साइन थीटा, तो यानी कि ये आ जाएगा V by sine theta. Clear? तो दैट मीन्स ऑप्शन टू जो है वो हो जाएगा सही। अब सवाल इतना लेंथी था नहीं, सवाल तो सही एक सेकंड का था कि आपने देखा कि साइन थीटा क्या होगा, mu two by mu one, and mu क्या होता है, सी बाई वी, रेशियो लिया रख दिया, आंसर आ गया। ये सारी चीजें बेटा आपको एक्सप्लेन करने के लिए to have your more clarity, ठीक है। एक्चुअल में लेंथ बस इतनी सी है, एक्चुअल आंसर भी इतना सा है, ठीक है। एक्चुअल सोल्यूशन जो है वो बस इतना सा है, आपको इतना पार्ट करना है, दैट्स इट, आ गया आंसर। ये सब तो एक्स्ट्रा बातें हैं, ठीक है, एक्स्ट्रा ज्ञान है।
क्लियर? चले next, a magnifying glass is to be used at a fixed object distance of 1 inch. आपका एक इंच का ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है तो यू की वैल्यू मिल गई मेरे को। If it is to produce an erect image of 5 times magnified, erect image चाहिए और 5 टाइम्स मैग्नीफाइड चाहिए, तो मैग्नीफिकेशन मिल गया कितना भाई, 5 मिल गया। Its focal length should be, तो फोकल लेंथ क्या होनी चाहिए, क्या है हमारे पास, मैग्नीफाइंग ग्लास है, वो देखा नहीं है ऐसे करके घूर घूर को देखते हैं ऐसे, उसमें उसकी बात हो रही है। सो, एक बात बताओ, मैग्नीफाइंग पावर क्या होती है, मैग्नीफिकेशन क्या होती है, that is equal to V by U. Lens की क्या होती है, that is V by U. And U कितना है, 1 इंच, तो दैट मीन्स we कितना आ जाएगा, यहाँ से ये आ जाएगा फाइव यू के बराबर, तो यानी कि five into minus one and that is equal to minus five inch, ये आ जाएगा वी। आप कहोगे कि सर माइनस क्यों लगाया, बेटा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, रियल ऑब्जेक्ट के लिए हमेशा आपका माइनस, यू क्या रहता है, नेगेटिव रहता है, ठीक है, दैट इज माइनस वन, तो यू कितना हो जाएगा, यू हो जाएगा आपका माइनस वन, ठीक है। नाउ वी की वैल्यू मिल गई, यू आपके पास है, तो सीधा सीधा क्या लगा सकते हैं, लगा सकते हैं lens formula, that is one by F, this is equal to one by V minus one by U. तो ये आ जाएगा वन बाई वी की वैल्यू कितनी है, माइनस का 5, तो रख दो माइनस का 5, माइनस वन बाई यू कितना, माइनस का 1, तो ये आ जाएगा one by minus five plus one, तो यहां से आ जाएगा कितना, ये, ये आ जाएगा one by F, this will be equal to one minus one by five कितना हो जाएगा, फोर बाई फाइव, रख दो फोर बाई फाइव, तो फोर बाई फाइव, तो बेटा यहां से एफ कितना आ जाएगा, फाइव बाई फोर, यानी कि one point two five inch. Clear? So आपका जो फोकल लेंथ आ रही है वो आ रही है 1.5 इंच, यानी कि ऑप्शन सी जो है वो हो जाएगा सही। कैसन लगा सवाल ए बुड़बक, कैसन लगा? बढ़िया। चलिए आइए, Which of the following phenomena takes place when a monochromatic light is incident on a prism? Video pause करो, आंसर करो फटाफट, सोचो। वीडियो पॉज करो, आंसर करो फटाफट, सोचो क्या सोचा रहा, कमेंट बॉक्स में लिखना क्या सोचा था, ठीक है। आपने देखा कि यार हमारे पास प्रिज्म है, हाँ जी है, ये रहा प्रिज्म, ठीक है, ये रहा प्रिज्म। एक लाइट आई, आई ऐसे आई, एंड आने के बाद क्या हुआ, जब लाइट रिफ्रैक्ट हुई यहां पर आने के बाद, तो उसके इस तरीके से, और इसको क्या कह देते हैं हम लोग, क्या कह देते हैं इसको, डिस्पर्जन कह देते हैं ऐसा। हम कहते हैं कि यहां से लाइट आई, यहां से आया और यहां से क्या हो गया, डिस्पर्जन हो गया, रंगों में फैल गया अलग अलग। और आपने कहा कि सर डिस्पर्जन तो होता ही है, डेविएशन हो ही रहा है, फिर आपने कहा सर इंटरफेरेंस भी हो ही जाएगा, तो दो ऑप्शन हो रहे हैं, तो फिर आप कहोगे सर आंसर होगा 4 ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, ऑल ऑफ द अबव। अगर यही सोचा था तो बेटा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना <laughs> कि सर यही सोचा था, ठीक है।
ध्यान से सुनो, वर्ड यहाँ लिखा हुआ है मोनोक्रोमैटिक। मोनोक्रोमैटिक, मोनोक्रोमैटिक का मतलब होता है बेटा सिंगल वेवलेंथ, एक ही वेवलेंथ है, सिंगल वेवलेंथ। और जो हम लोग लाइट की बात करते हैं, व्हाइट लाइट की बात करते हैं, सनलाइट की बात करते हैं, वो कैसी होती है बेटा फिर? वो होती है बेटा पॉलीक्रोमैटिक, बहुत सारी वेवलेंथ का मिक्सचर होता है वो, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ क्या है, सिंगल वेवलेंथ है। एंड अगर सिंगल वेवलेंथ है तो बेटा ये फिनोमेना कैसे होगा, ये फिनोमेना कैसे होगा, डिस्पर्शन कैसे करोगे फिर? इस केस में क्या होगा पता है, यहाँ से लाइट रे ऐसे आएगी, नॉर्मल रिफ्रैक्शन होगा सिर्फ। क्या होगा, नॉर्मल रिफ्रैक्शन होगा, जस-, जैसे रिफ्रैक्शन होता है बिल्कुल वैसी चीज होगी। यहाँ से लाइट रे आई, ये आपके पास नॉर्मल इस तरीके से, यहाँ से लाइट रे ऐसे गई बेंड होने के बाद, एंड यहाँ से निकल गई। क्लियर, यहाँ से निकल गई। डेविएशन, डेविएशन खत्म, आ गया आंसर। तो मतलब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, रिफ्रैक्शन होगा, एंड रिफ्रैक्शन की वजह से क्या आएगा, डेविएशन आएगा। सो डेविएशन आएगा सिर्फ और सिर्फ, ठीक है, क्या आएगा, डेविएशन। मोनोक्रोमैटिक लाइट के अंदर एक सिंगल वेवलेंथ होती है, इसीलिए वहाँ पर डिस्पर्जन नहीं आएगा, ठीक है, ध्यान रखना मोनोक्रोमैटिक। यहाँ पे बेटा इसको ध्यान रखना, ऐसे बनेगा ये, ठीक है, ये नॉर्मल इस तरीके से ऐसे आ गई, ठीक है, एंड यहाँ पर ये जो एंगल आ रहा है इसका ये बनेगा, ठीक, इस तरीके से। ये एग्जैक्टली ये नहीं बनेगा, इसको पीछे एक्सटेंड करोगे यहाँ से ऐसे लाइट निकलेगी, इस तरीके से चली जाएगी, इसको पीछे एक्सटेंड करोगे तो ये एंगल जो बनता है दिस इज योर डेविएशन, ठीक है। नाउ द पॉइंट इज कि यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ डेविएशन होगा, ठीक है। So option 2 is absolutely correct. Clear, अच्छा सवाल था, लॉजिकल सवाल था। Next, optical fibre communication is based on which of the following phenomena. अब ऑप्टिकल फाइबर जो है, जो घरों में आजकल चल रहा है, जो आपके नेट की चलता है, बहुत तेजी नेट चल रहा है, आपका फाइव जी नेट चलता है, ठीक है, वो फाइबर्स पे चलता है बेसिकली, आपने देख पता होगा। सो फाइबर्स पे जो चलता है, जियो फाइबर्स आपने सुना होगा। So this is fibre, basically fibre है ये। फायदे क्या है फाइबर्स के बेटा? फाइबर्स के फायदे ये हैं कि लॉस बहुत कम होता है, नुकसान नहीं होता, इसीलिए आपकी तेज बहुत स्पीड आती है नेट की। सो, यहाँ पर देखो कि ऐसा कुछ होता है, आपके पास एक ऐसा वायर होता है, केबल इस तरीके से होती है, दो वायर का बना होता है, दो चीजों को मिलकर बना होता है ये।
अंदर वाले को कहते हैं कोर, ये जो ब्लू वाला है ना, दिस इज कोर। एंड ये जो बाहर वाला है इसको कहते हैं क्लैडिंग। क्या कहते हैं इसको? क्लैडिंग, ठीक है, क्लैडिंग। नाउ ये अगर इसकी एक्सिस है, लेट सपोज लाइक दिस, ये नॉर्मल होगी यहां पर इस तरीके से, एंड लाइट रे यहां से आई ऐसे करके इस तरीके से एंटर करता signal, let suppose angle of incidence कुछ, फिर यहाँ पे कुछ रिफ्रैक्शन हुआ एंड लाइट रे ऐसे गई, लेट सपोज इस तरीके से गया सिग्नल। एंड ये है क्लैडिंग और ये है कोर। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिख देते हैं म्यू टू, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिख देते हैं mu one, and mu one is greater than mu two. Refractive index जो होता है कोर का वो ज्यादा होता है एज कंपेयर टू क्लैडिंग। तो यानी कि कोर क्या हो गया, कोर हो गया डेंसर मीडियम और क्लैड क्या हो गया, रेयर मीडियम। तो जब इस इंटरफेस पे लाइट टकराएगी तो कौन सा इंटरफेस हो गया ये, डेंसर टू रेयर का। और हम इसकी वैल्यू इस तरीके से रखते हैं, इसकी वैल्यू इस तरीके से रखी जाती है कि यहां पर बेटा क्या हो जाता है, टी आई आर। क्या हो जाता है, T I R. Clear, total internal reflection हो जाता है एट दिस सरफेस। यहां पर क्या होता है बेटा, T I R, total internal reflection. So that ये जो सिग्नल है वो बाहर ना जाके लॉस ना हो, सारा का सारा सिग्नल इसी के अंदर मल्टीपल रिफ्लेक्शंस होते जाएं। क्या होते जाएं, मल्टीपल रिफ्लेक्शन होते जाएं और ये सिग्नल यहां से यहां ट्रांसमिट हो जाए विदाउट, और I can say minimum loss के साथ, मिनिमम लॉस के साथ। Clear? So total internal reflection is the phenomena on which, जहां पर आपका ये ऑप्टिकल फाइबर जो है वो काम करता है। क्लियर एकदम? चलिए next, the value of the maximum amplitude produced due to interference of two wave is given by. अब ये सवाल है आपके वेव optics का, एंड इसके अंदर आपको दो रेज दे रखी है, दो वेव्स दे रखी है, और आपसे पूछ रहा है क्या कि भाई बताओ कि मैक्सिमम एम्पलीट्यूड कितना होगा, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड। तो y1 is equal to 4 sine omega t and y2 will be equal to 3 cos omega t। ये साइन का फंक्शन है, ये कॉस का फंक्शन है, तो क्या मैं बता सकता हूं कि इनके बीच में, इनके बीच में फेज डिफरेंस कितने का होगा? तो क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं, 3 sine omega t plus pi by two, क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं? लिख सकते हैं बिल्कुल सर, कोई दिक्कत नहीं है। Sine pi by two plus theta क्या होता है, कॉस थीटा होता है, तो कॉस ओमेगा टी आ जाएगा। सो यानी कि मेरे पास दो वेव्स हैं, ये है, एक है फोर साइन ओमेगा टी और एक है three sine omega t plus pi by two. तो यानी कि इनके बीच का फेज डिफरेंस जो है वो कितना हो जाएगा, that is pi by two. Clear? कितना हो जाएगा, that is pi by two. अभी फेज डिफरेंस है ना इनके बीच में, ऐसा तो नहीं है कि इनके बीच में फेज डिफरेंस नहीं है, है फेज डिफरेंस। क्लियर?
नाउ अगर इनके बीच में फेज डिफरेंस है तो एक बात बताओ, आपका जो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड होता है वो क्या होता है? That is equal to A one square plus A two square plus twice A one A two cos pi by two हो जाएगा यहाँ पर, और इनसे कॉस फाई होता है, cos phase difference, cos of phase difference that is phi. So यहाँ पर आ जाएगा कि आपके पास लेट से ए वन हो जाएगा ये, this is the amplitude, this is A one, ये हो जाएगा ए टू एंड ये हो जाएगा फाइव, दिस विल बी फाइव। तो बस तीनों को उठा के वहां रख दो, आंसर आ गया। सो ये कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा four square plus three square plus twice three into four into cos pi by two. तो बेटा कॉस पाई बाई टू क्या होता है? What is cos pi by two? That is zero. तो ये तो हो गया खत्म जीरो। सो ये खत्म हो गया, तो इसका मतलब ये आ जाएगा four square plus three square, यानी कि ये कितना आ जाएगा? फाइव आ जाएगा, सिंपल सा। सो इसका मतलब इसका जो मैक्सिमम रिजल्टेंट हो सकता है वो कितना हो सकता है? वो फाइव हो सकता है, because it has a phase difference of pi by two. अगर ये फेज डिफरेंस नहीं होता पाई बाई टू का, लेट सपोज फेज डिफरेंस जीरो कर देता, लेट सपोज फेज डिफरेंस जीरो कर दो तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा। तो उस केस में जो आपका मैक्सिमम एम्पलीट्यूड हो जाता वो क्या हो जाता? A one plus A two हो जाता। तो आपने जो कंडीशन सीख रखी है कि सर ए मैक्स जो होता है वो तो A one plus A two होता है, बेटा वो तब होता है कि जब दो वेव्स आपकी सेम फेज में हो। अगर फेज डिफरेंस कुछ है तो आपको यही लगाना पड़ेगा। क्लियर? तो सेम यहाँ पे क्या है, फेज डिफरेंस है पाई बाई टू का, तो रिजल्टेंट लगाया कितना आ रहा है? पांच आ रहा है। तो ऑप्शन टू आपका सही हो जाएगा। Clear? Next, the phase difference of phase difference phi होगा बेटा, ऑफ नहीं होगा यहाँ पर, this will be phi I guess. The phase difference phi, phase difference phi is related to path difference x. Phase difference phi is related to path difference delta x by. तो we have, we know this relation. क्या रिलेशन है बेटा हमारे पास कि डेल्टा फाई जो होता है, और I can say phase difference phi, this is equal to 2 pi by lambda into path difference यानी कि delta x. Clear? This is the relation जो आपको याद पता होगा, ठीक है। इंटरफेरेंस वगैरह में करते हैं इसको। सो यहाँ पर आपको डेल्टा एक्स निकालना है, तो ये क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा five into lambda upon two pi, तो ये बन जाएगा आपका डेल्टा एक्स। क्लियर? तो पाथ डिफरेंस कितना आ रहा है? That is five into lambda upon two pi. तो कौन सा ऑप्शन दिख रहा है ऐसा? ऑप्शन थ्री आपको ऐसा दिख रहा है, that is lambda upon two pi into five. Clear? चलिए अगला सवाल, to remove hypermetropia lens used is. तो हाइपरमेट्रोपिया, इसका दूसरा नाम बताओ फटाफट कमेंट्स में लिखना, दूसरा नाम क्या होता है हाइपरमेट्रोपिया का, क्योंकि सवाल उसके नाम से भी आएगा। ठीक है, वीडियो पॉज करो, आंसर करना। सो बेटा हाइपरमेट्रोपिया का दूसरा नाम होता है फार साइटेडनेस। क्या होता है? Far sightedness.
Hypermetropia, far sightedness, far sightedness, दूरदर्शी बन जाते हो आप, ठीक है। होता क्या है कि आपके पास ये आपकी आंखें हैं ऐसी, ठीक है, नीली नीली आंखें इस तरीके से, एंड यहां पर ऐसा कुछ होता है, यहां पर कुछ ऐसा होता है कि लाइट रे यहां से आती है ऐसे, लेट सपोज पैरेलल, एंड ये जो आपका आई लेंस है ना, ये बेटा सक्षम नहीं होता है अब इसको यहां रेटिना पर इसकी इमेज बनाने के लिए, ये सक्षम नहीं होता। ये क्या करता है, ये कन्वर्ज करने की कोशिश तो करता है लेकिन करते करते पीछे ले जाता है कहीं लाइक दिस, इस तरीके से। तो आपकी जो इमेज है वो आपके रेटिना के पीछे बनने लगी अब, तो दिखेगा क्या सही से? नहीं दिखेगा, ठीक है, नहीं दिखेगा। आप जज नहीं कर पाओगे डिस्टेंस क्या हो रखा है, ठीक है, पता ही नहीं चलेगा क्या हो रहा है। सो, हमने क्या सोचा फिर, अभी काम करते हैं यार, इसको कन्वर्ज और करना पड़ेगा, मुझे और कन्वर्ज करना पड़ेगा इसको, तब जाके वो रेटिना पे कन्वर्ज करेगा। सो, मैंने क्या किया, तो मैंने क्या किया, करेक्शन किया इसके अंदर और इसको बना दिया बैटरी <laughs> मतलब मैंने इसके लगा दी लेंस, लेंस लगा दी इसके। तुमने चश्मा लगाया इसके, तो चश्मा लगाने के बाद देखो क्या हो गया। चश्मा लगाने के बाद यहां पर आया ये लाइट रे, ऐसे मानते हैं यहां से देखो लाइट रे आ रही होगी इस तरीके से, एंड हमने करेक्शन क्या करी, करेक्शन ये करी कि हमने यहां एक लेंस लगा दिया, कन्वर्जिंग लेंस, साथ में क्या लगा दिया, कन्वर्जिंग लेंस। जैसे ही कन्वर्जिंग लेंस लगाया बेटा, तो हमने ये जो है वो यहां एग्जैक्टली रेटिना पर कन्वर्ज करने लगा। तो हमने जो फोकल लेंथ इस तरीके से चूज करी कि सो डैट कि जो है ये इसको यहीं पर कन्वर्ज कर दे, पीछे ना भेजे। क्लियर? तो this is the correction of this hypermetropia और this is the defect, hypermetropia ये है। तो कैसे करेक्ट किया हमने, this is the corrective lens, this is the corrective lens. कौन सा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है। क्या करता है ये, कन्वर्ज करता है, कन्वर्जेंट लेंस भी कह सकते हो उसको, ठीक है, क्या कह सकते हो, कन्वर्जेंट लेंस भी कह सकते हो। So convex lens is used to remove hypermetropia. और मायोपिया के लिए क्या यूज करते हैं, मायोपिया के लिए यूज करते हैं बेटा कॉन्केव लेंस, क्योंकि मायोपिया में क्या होता है, नियर साइटेडनेस। सो मायोपिया भी देख लो, सवाल आया है तो मायोपिया भी देख लो, क्योंकि हाइपरमेट्रोपिया आ गया तो हो सकता है अगली बार मायोपिया पूछ ले। सो क्या होगा, कुछ इस तरीके से होगा कि आपके पास ये आंखें होंगी इस तरीके से, एंड इस आंखों में लाइट रे लेट सपोज ऐसे आई एंड इसने क्या करा, वो यहीं पे कन्वर्ज कर दिया, बीच में यहीं पर कन्वर्ज कर दिया। तो आपकी रेटिना पर इमेज बनी ही नहीं, पास में बन गई, पहले ही बन गई इमेज, तो, तो दिखेगा क्या? कुछ नहीं दिखेगा, ठीक है। स्क्रीन तो रेटिना है ना, स्क्रीन इस रेटिना, रेटिना क्या है? स्क्रीन है जहां पर आप चीजें देख पाते हो, ठीक है, तो दैट इज रेटिना। नाउ अगर ऐसा हो गया तो अब क्या करेंगे, अब हम एक काम करते हैं, हम लगाते हैं अब डाइवर्जिंग लेंस, करेक्शन, करेक्शन। तो देखो करेक्शन में क्या है, करेक्शन में क्या है देखो, तो करेक्शन में हम लोग क्या करेंगे, एक डाइवर्जिंग लेंस लगा देंगे। क्या कर देंगे? डाइवर्जिंग लेंस लगा देंगे। ये आपकी आंख, एंड यहां पर लाइट रे ऐसे आएगी इस तरीके से कुछ लाइक दिस, एंड यहां लगाएंगे हम क्या, एक converging, sorry divergent lens like this, इस तरीके से डाइवर्जेंट लेंस। बेनिफिट, बेनिफिट ये होगा कि अब लाइट रे जो पहले यहीं कन्वर्ज हो जा रही थी, जो पहले यहीं कन्वर्ज हो जा रही थी, अब नहीं होगी, अब वो कहाँ जाएगी, वो डाइवर्ज होने की वजह से यहां चली जाएगी, डाइवर्ज होने की वजह से वो पीछे चली जाएगी लाइक दिस, इस तरीके से। क्लियर? तो ये काम होता है किसका, आपके डाइवर्जेंट लेंस का, किसके अंदर, मायोपिक आई के अंदर, ठीक है। मायोपिक क्या है, this is your near sightedness, आप पास का देख सकते हो, दूर का नहीं, नियर साइटेडनेस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है the resolving power of a human eye in minutes is. तो मिनट्स में ह्यूमन आई की, अ, रिजॉल्विंग पावर पूछ रहा है कितनी होती है। तो बेटा रिजॉल्विंग पावर को आप आंखों की उससे मत समझ लेना कि यार आप आंख में क्या कहते हैं कि जो आपको पता है कि least distance of distant vision होता है कि 25 सेंटीमीटर पर कोई भी आंखों को दिक्कत नहीं होती देखने में, तो 25 सेंटीमीटर से बिल्कुल कंफ्यूज ना पता होना। यहां पर आपसे वो रिजॉल्विंग पावर की बात कर रहा है। रिजॉल्विंग पावर क्या होती है कि आप किसी भी कितने छोटे ऑब्जेक्ट को आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, साफ-साफ देख सकते हो। जैसे कि अगर मैं यहां पर एक डॉट बनाता हूं और एक दूसरा डॉट बनाता हूं, तो कितने बच्चों को दिख रहा है कि ये दो डॉट है या एक डॉट है? <laughs> ठीक है, ध्यान से चेक करना। जिनको दिखेगा ये दो डॉट है तो समझ जाना कि उनकी आंखें अभी भी ठीक ठाक है, और जिनको लग रहा है कि सर ये तो एक ही डॉट है, एक के ऊपर एक ओवरलैप कर रखा है, जिनको ऐसे लगेगा तो बेटा समझ जाना कि थोड़ी गड़बड़ हो गई है। तो आंवला वामला शुरू करें, फिर एलोवेरा वगैरह खाएं, आंवला खाएं, आंखों को अच्छा होता है काफी। <laughs> ठीक है, तो बेटा दो डॉट्स हैं ये, तो ये आँखों का खेल है सारे के सारे कि आँख आप, आप इनको डिफरेंशिएट कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। सो द रिजॉल्विंग पावर होती है एक नॉर्मल हेल्दी ह्यूमन आई की, ठीक है। मिनट्स की बात हो रही है, मिनट्स में आपका जो एंगल्स होते हैं ना बेटा, एंगल्स की यूनिट क्या क्या होती है, आप डिग्री से स्टार्ट करते हो, फिर आता है मिनट्स, फिर आता है सेकंड्स, इस तरीके से चलता है। This is symbol for degree, ये मिनट के लिए होता है और ये होता है आपके सेकंड्स के लिए, ठीक है। So normal healthy human eye के लिए जो आपका रिजॉल्विंग पावर होती है वो होती है बेटा एक मिनट होती है। कितनी होती है? एक मिनट, एक से दो मिनट के आसपास तक होती है। सो एक minute is the option given यहाँ पर, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option two, that is one. Factual सवाल है, ठीक है, कोई एग्जैक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है इसकी, बट लेकिन हाँ फैक्ट है, ठीक है। नॉर्मल हेल्दी ह्यूमन आई के लिए ऐसा ही होता है। क्लियर? सो इसका आंसर जरूर देखना <laughs> कि आपको कितनी डॉट दिख रही है यहाँ पर। चलिए next, a fish is at a depth of root seven centimeter and it can see only through a circular section of water surface. इस लाइन के अंदर ना एक बहुत गहरी बात छुपी हुई है <laughs> क्योंकि मछली जो है वो गहराई में है तो गहरी बात है, ठीक है। तो गहरी बात देखो क्या है मछली के लिए कि ये है मछली जल की रानी और ये जल है उसका, ठीक है, लाइक दिस, ये जल है, ठीक है। एंड इस जल में लेट सपोज मछली है, ठीक है, मछली है, तो ये रही मछली लाइक दिस, ठीक है, इस तरीके से। And it can see only through a circular section of water surface. अब यहाँ पर होता क्या है, एक बात बताओ, लेट सपोज कि ऊपर से आप देखना चाहते हो इसको, तो आपको लगेगा कि एक लाइट रे लेट सपोज ऐसे आई एंड यहाँ पे नॉर्मल, ये डेंसर मीडियम पानी होगा, ऊपर हवा है तो पानी ऑब्वियसली डेंसर होता है किससे, हवा से, तो क्या होगा, इस तरीके से जाएगा, ठीक है, away from the normal, away from the normal, like this, इस तरीके से अवे फ्रॉम द नॉर्मल, ये नॉर्मल है, अवे जाएगा ऐसे। लेकिन वही वाली कहानी है कि डेंसर से रेयर में जाओगे तो एक एंगल ऑफ इंसिडेंस ऐसा होगा कि जहाँ पर ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो है वो क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री हो जाएगा, और उससे ज्यादा एंगल हो जाएगा एंगल ऑफ इंसिडेंस तो क्या हो जाएगा, टी आई आर हो जाएगा, लाइट बाहर जाएगी ही नहीं, अंदर ही अंदर रह जाएगी, ऐसा हो जाएगा। सो नाउ इसका मतलब ये है कि अगर मैं एक एंगल बनाऊं, यहाँ पर एक लाइट रे ऐसे इंसिडेंट करा दूँ सच दैट कि एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या हो जाए, एंगल ऑफ इंसिडेंस हो जाए आपका थीटा सी, क्रिटिकल एंगल हो जाए, तो आपकी लाइट रे जो है वो क्या हो जाएगी, रिफ्रैक्ट हो जाएगी और ग्रेज करते हुए जाएगी सरफेस के ऊपर, ठीक है, ग्रेज करते हुए जाएगी सरफेस के ऊपर लाइक दिस, इस तरीके से। एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना, थीटा सी, क्रिटिकल एंगल। ना अगर ऐसा है तो एक बात देखो, ऊपर से पता कैसे दिखेगा, ऊपर से सर्कुलर सरफेस दिखाई देता है ये, क्योंकि इस रीजन के अंदर आपको कुछ नहीं दिखेगा, इस रीजन के आसपास, इस रीजन के अंदर ही आप देख सकते हो, इसके बाहर जो है वो आपको नहीं दिखाई देगा, क्योंकि वहां तो बाहर जाएगी नहीं ना लाइट, वहां से टी आई आर हो जाएगा, वहां से टी आई आर हो जाएगा। इसके बाद जो भी एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा वो क्या होगा, टी आई आर हो जाएगा उसका। सो, ऊपर से आपको ऐसा लगेगा कि एक अंदर एक सर्कुलर सोर्स है और सर्कल के ऊपर आपको बस सर्कल से दिख सकता है, उस सर्कल के अंदर दिख सकता है बस, क्लियर, उसके बाहर नहीं दिख सकता कुछ भी। एंड अगर ऐसा है तो लेट सपोज कि ये जो है वो कुछ अंदर है, कितना डिस्टेंस, लेट से ये कुछ एच हाइट अंदर है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लेट से लिक्विड का क्या है, म्यू है, एंड ये जो सर्कल बना है ऊपर इसका रेडियस है बेटा कितना, आर। क्लियर, क्लियर। सो अगर ये एंगल आपका क्रिटिकल एंगल है थीटा सी, तो बेटा ये भी क्या होगा, थीटा सी होगा, same alternate angles, alternate angle theta C. So इसका मतलब ये है कि I can write, I can write sine theta C, ये क्या होता है, ये होता है आपका वन बाई म्यू के बराबर। अगर एयर है एक मीडियम, तो अगर रेयर मीडियम आपका एयर है तो अंदर क्या हो, नीचे, और इसका मान लें हमने म्यू है, ऊपर मान लेते हैं एयर है, सो एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, दैट इज वन, तो क्या हो जाएगा वन बाई म्यू। ना अगर ऐसा है तो एक बात बताओ, ये आर है, ये एच है, ये एंगल नब्बे डिग्री, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये distance this will be equal to under root R square plus H square, under root R square plus H square. अब ये एक ट्राइंगल बन गया आपके पास, ये एक ऐसा ट्राइंगल बन गया इस तरीके से कि ये आपका एंगल थीटा सी, ये आपके पास आर, ये आपके पास एच, और ये डिस्टेंस कितना, R square plus H square. तो क्या मैं यहां से साइन थीटा सी की वैल्यू नहीं लिख सकता? तो साइन थीटा सी कितना हो जाएगा यहां से, साइन थीटा सी हो जाएगा आपके पास R upon under root R square plus H square. Clear? बस अगर आपने इतना समझ लिया है, इतना लिख लिया है, फिर तो आपको क्या निकालना, आर ही तो निकालना है, बस आ जाएगा। सो बेटा स्क्वायर कर दो तो ये हो जाएगा one by mu square upon R square divided by R square plus H square. Cross multiply कर दो तो ये आ जाएगा R square plus H square, this will be equal to mu square R square. तो यहां से हम लिखेंगे H square, this will be equal to mu square minus one into R square. तो यहां से आर कितना आ जाएगा, आर आ जाएगा आपके पास H upon root over mu square minus one. This is the radius of that circular surface. Clear? क्या पूछा हमसे, what will be the radii of this circular surface? Radius ही पूछा है हमसे। तो रेडियस मिल गया कितना, H upon under root mu square minus one.
अगर उसने मान लो कि आपसे उसने एरिया पूछा होता तो एरिया क्या हो जाता, एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, तो ये हो जाता pi pi H square upon mu square minus one. Clear? तो ये आपका एरिया आ जाता, area of that circular cross section. अब बात कर लेते हैं वैल्यूज की, वैल्यूज भी रख देते हैं, हमें तो आर की वैल्यू निकालनी थी, तो आर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा H upon under root mu square minus one. H है हमारे पास रूट सेवन एंड म्यू कितना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, that is four by three, तो फोर बाई थ्री का स्क्वायर कर दो माइनस वन, तो रूट सेवन डिवाइडेड बाई चार का स्क्वायर होता है सोलह, तीन का स्क्वायर होता है नौ, डिवाइडेड बाई नौ, तो यह आ जाएगा root seven upon root seven into root nine, तो रूट सेवन से रूट सेवन कैंसिल, तो यह आ जाएगा तीन सेंटीमीटर। तो इस सर्कल का जो रेडियस होगा वो कितना होगा, that is three centimetre. Clear? So आई बात समझ? तो ये है आपका केस, ये भी एक पर्टिकुलर केस है बेसिकली आपके किसका, टीआईआर का, रिफ्रैक्शन का, इन सब का क्लियर। तो बहुत ही अच्छा केस है, इंपॉर्टेंट है ये, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो फॉर्मूला भी याद कर लेना, दिस इज द फॉर्मूला, ठीक है, दिस इज द फॉर्मूला रेडियस का, और एरिया पाई आर स्क्वायर। तो अगर रेडियस याद कर लिया तो इसको तो रख ही दोगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल, why red signals are used as the dangerous sign. मतलब हमेशा लाल कलर का ही डेंजर साइन क्यों होता है, काले का क्यों नहीं बनाते, पीले का क्यों नहीं बनाते, किसी और का क्यों नहीं बनाते, लाल का ही क्यों बनाते हैं? तो बेटा स्कैटरिंग के बारे में यहाँ पे आपको पता होना चाहिए। किसके बारे में? स्कैटरिंग के बारे में। Scattering, scattering of light. So scattering of light के लिए हमारे पास एक भाई साहब थे, रेले भाई साहब, रेले क्राइटेरिया। एंड उन्होंने कहा कि यार रेले ने कहा कि रेले ने कहा कि आपकी जो स्कैटरिंग होती है वो लैम्डा की पावर फोर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। मतलब जितना ज्यादा लैम्डा होगा उतनी कम उसकी स्कैटरिंग होगी, ठीक है, उतनी कम स्कैटरिंग होगी। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट, यहां पर आए रेले भाई साहब, रेले क्राइटेरिया। रेले ने कहा कि स्कैटरिंग जो है किसी भी लाइट की, किसी भी वेव की, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, वेवलेंथ की पावर फोर के, वेवलेंथ की पावर फोर के। क्लियर? ऐसा।
एंड अगर ऐसा है वेवलेंथ की पावर फोर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो इसका मतलब ये है कि आपको पता है विबग्योर, विजिबल रीजन यही है हमारे पास विबग्योर, और इस डायरेक्शन में वेवलेंथ बढ़ती है, इस डायरेक्शन में आपका म्यू बढ़ता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ता है। यहां पर बात कर रहे हैं किसके बारे में, आपके वेवलेंथ के बारे में। तो रेड की जो वेवलेंथ होती है lambda red, this is maximum, this is maximum. तो ये क्या होगा, this will be least scattered, सबसे कम ये स्कैटर्ड होगा। इसीलिए बेटा ये आपको हमेशा डेंजर साइन में दिखाई देता है। रेड लाइट जो होती है वो दूर से चमक जाती है, रेड लाइट जो है वो दूर से चमक जाती है, ठीक है। Why reason this, least scattered होता है वो, ठीक है, लीस्ट स्कैटर्ड। वो एक पॉइंट सोर्स, वो चमकता रहेगा, उसकी इंटेंसिटी कम नहीं होती है। स्कैटरिंग में होता क्या है कि यार सब जगह फैल जाती है लाइट ना, तो सब जगह फैल जाती है तो वो किसी एक पॉइंट पर कॉन्सेंट्रेट कर ही नहीं पाती। जब एक पॉइंट पर कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते हैं तो बेटा क्या मिलता है, स्कैटरिंग, ठीक है। तो इसीलिए हमें कम दिखाई देता है, ठीक है, कम दिखाई देता है। तो इसीलिए रेड सिग्नल्स जो जितने भी डेंजर साइंस होते हैं ना सारे, वो क्या होते हैं, रेड कलर के होते हैं, ताकि वो दूर से ही चमक जाए, उसकी इंटेंसिटी कम ना हो बिल्कुल भी, वो दूर से ही चमक जाए एकदम, ठीक है। Next, a small pin is fixed on a table and it is viewed from a distance of 50 centimeter from above. A glass slab of thickness 15 centimeter is placed just above the pin. So कुछ कुछ ऐसा हो रखा होगा, मतलब कि आपके पास एक ऐसी पिन होगी, ये आपके पास टेबल है, लेट सपोज ऐसे करके प्लेन है इस तरीके से, एंड इसके ऊपर आपने क्या किया, एक यहां पर ऐसे एक पिन रख दी लाइक दिस, ठीक है, ऐसे। Now a glass slab of thickness 15 centimeter is placed just above the pin, parallel to the surface to the table. Then image of this pin will be viewed at what height? Draw the sketch also. Refractive index of the glass is 3 by 2. So आपने क्या करा, आपने इसके ऊपर एक 15 सेंटीमीटर मोटी, 15 सेंटीमीटर मोटी एक ऐसी ग्लास स्लैब रख दी। तो ये आपने ऐसे लिया, ये रखी उसके ऊपर पिन, और उसके ऊपर यहां से ऐसे रख दिया एक 15 सेंटीमीटर की ग्लास स्लैब जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 3 बाई 2। नाउ, नाउ अगर मैं बात करूं इस तरीके से, सो लेट सपोज कि यहां से लाइट रे ऐसे निकलेगी, यहां से ऐसे निकलेगी इस तरीके से लेट से, एंड वो कहीं ऐसे चली जाएगी, ये ऐसे जाएगी एंड वो कहीं ऐसे चली जाएगी लाइक दिस, इस तरीके से। एंड जब इसको पीछे एक्सटेंड करोगे तो ये कहीं यहां आके मिल जाएंगी। तो यहां पर बैठा जो ऑब्जर्वर है उसको क्या लगेगा, यहां पर बैठा जो ऑब्जर्वर है उसको क्या लगेगा? उसको ऐसा लगेगा कि ये जो पिन है जो आप यहां पे दिखाना चाह रहे हो वो वहां नहीं है, वो कहां है? वो कहीं यहां है। उसको ऐसा लगेगा, ऐसा लगेगा। क्लियर? इस तरीके से लगेगा। तो यहां पर देखो कुछ शिफ्ट आता है, यहां पर जो है वो कुछ शिफ्ट आता है, शिफ्ट आता है। क्लियर? जिन्होंने कभी ऐसा नहीं ऑब्जर्व किया है, घर में जाना, पानी लेना, एक जिसमें सब सुबह नहाने जाते हो ना, तो जिस नहाने बाल्टी में या फिर जिसमें भी नहाते हो उसके अंदर बेटा वो रख देना, एक कॉइन डाल देना, और कॉइन को देखना है कॉइन जो है ना थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ दिखाई देगा। एंड कॉइन भी नहीं डालोगे तो एक काम करना, जिसमें पानी भर के जिस भी वेसल में रखा है ना पानी, उसमें देखना उसका जो बेस होगा वो आपको थोड़ा सा ऊपर दिखाई देता है। तो that concept is known as apparent depth, आभासी डेप्थ, गहराई, आभासी गहराई। ठीक है, तो शिफ्ट आता है ये कुछ। सो बेटा शिफ्ट कितना आएगा, शिफ्ट कितना आएगा? तो अब इसको मैं अगर मैं वर्टिकल डायग्राम में दिखाऊं आपको तो कुछ इस तरीके से दिखेगा कि यह लेट, लेट सपोज कि वो जो पिन है वो यहाँ पर है, पिन जो है वो यहाँ पर है, एंड यहाँ से ऐसे बनाया एक तरीके से, इस तरीके से, एंड ये कहीं यहाँ पर आ रही है इस तरीके से, ऐसा लगेगा, लाइक दिस, ऐसा लगेगा। ठीक है, ऐसा लगेगा। क्लियर? ऐसा तो ऐसा लगेगा कि इसकी रियल, इसकी जो एपरेंट डेप्थ है वो ये है, this is the D apparent, ठीक है, and this is your D real, D real. Clear? And इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना मान लेते हैं, म्यू मान लेते हैं। सो बेटा जो डी एपरेंट होती है वो क्या हो जाती है, that is equal to D real, यानी कि real depth, real depth divided by mu. तो शिफ्ट कितने का आएगा, what will be the shift? तो शिफ्ट आ जाएगा आपका D real minus D apparent. So real depth क्या देते हैं, मान लेते हैं कितनी है, डी है, तो ये आ जाएगा D minus D by mu, तो ये हो जाएगा डी कॉमन, यानी कि one minus one by mu, and this is your shift. यही आपका क्या है, शिफ्ट है। क्लियर? सो शिफ्ट कितना है, that is D into one minus one by mu. तो बस सारी वैल्यूज है हमारे पास, हाँ है। डी क्या हो जाएगा, what will be the D? So D हो जाएगा आपका ग्लास स्लैब की थिकनेस, ग्लास स्लैब की थिकनेस। क्लियर? जो आपने स्लैब रखी हुई है उसकी थिकनेस हो जाएगी। तो that means यहां से आ जाएगा कितना, that is shift, shift that will be equal to 15, 1 minus 1 by 3 by 2, तो यह आ जाएगा 15, 1 माइनस 1 अपॉन 3 और 2 ऊपर आ जाएगा, तो ये आ जाएगा 15, 1 माइनस 2 बाई 3 कितना हो जाएगा, 1 बाई 3, तो कितना आ जाएगा, that is 5 centimetre, 5 centimetre.
तो 5 सेंटीमीटर वो उसको उठा हुआ दिखाई देगा, शिफ्ट मिल गया ये, कितना क्या मिल गया आपको, शिफ्ट मिल गया ये। तो अगर आपको एग्जैक्टली वो पूछेगी कितना हाइट हो गई उसकी, तो शिफ्ट देखो कितना आ जाएगा। So then the image of this pin will be viewed at what height, कौन सी हाइट पर दिखाई देगी। तो शिफ्ट निकाल लिया आपने, कितने का आया, 5 सेंटीमीटर का, तो कितने ऊपर दिखाई देगा, पहले 50 पे था, पहले कितने पे था, 50 पे था, अब कितने पे हो जाएगा, 45 पे, क्योंकि 5 सेंटीमीटर वो उठ गया। So image will be, image, image will be seen at a height, will be seen at a height of 50 minus 5, यानी कि 45 सेंटीमीटर पर। क्लियर? तो 45 सेंटीमीटर पर वो उसको अब दिखाई देगा, उसको ऐसा लगेगा 45 सेंटीमीटर पर है। ठीक है, चलिए अगला सवाल, Explain Huygens principle of secondary wavelets and on the basis of this principle establish the law of refraction of refraction or reflection. तो आपको हाइगेंस प्रिंसिपल एक्सप्लेन करना है यहाँ पर। अब देखो ये सवाल यहाँ पर डालने का पर्पस ये है कि 5 मार्क्स का सवाल है एंड आपको वेव optics में बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, this is a 5 marker, this is a 5 marker, 5 marks का सवाल है बेटा ये। ठीक है, अब इसके अंदर क्या क्या करना है आपको, इसके अंदर आपको पहले हाइगेंस प्रिंसिपल बताना है, व्हाट इज हाइगेंस प्रिंसिपल। ठीक है, तो सबसे पहले आप लिखोगे यहाँ पर डेफिनेशन, किसकी, डेफिनेशन ऑफ हाइगेंस प्रिंसिपल। अगर ये 5 मार्क्स का सवाल है बेटा तो इसमें मेहनत तो लगेगी ना। सो, सबसे पहले आपको लिखना है हाइगेंस प्रिंसिपल, देन आपको यहाँ पे समझाना है वेव फ्रंट, डेफिनेशन लिखनी है किसकी, वेव फ्रंट की। देन आपको क्या करना है, आपको प्रूव करना है। ठीक है, प्रूव करना है क्या, law of refraction, Snell's law prove करना है आपको एंड रिफ्लेक्शन प्रूव करना है, दोनों प्रूव करना है। ठीक है, सो उसके बाद आपको क्या करना है, prove, prove reflection, reflection using Huygens principle, using Huygens principle and then refraction, and then refraction, prove refraction, Snell's law prove करना है बेसिकली यहां से, तो प्रूव रिफ्रैक्शन। तो ये 4 स्टेप में आपको इसका आंसर लिखना है। ठीक है, ऐसे करके 4 स्टेप लिखोगे तब जाके आपको फुल फ्लेज 5 मार्क्स मिलेंगे। अब आप यहाँ पर कहोगे सर इसका सॉल्व तो आपने किया नहीं, बेटा सॉल्व यहाँ पे डेरिवेशन आपको यहाँ नहीं करा रहा हूँ, जब भी वेव optics का लेक्चर आएगा आपके पास तो उस लेक्चर के अंदर आपको प्रॉपर मिल जाएगा ये। ठीक है, वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी। एंड मोर ओवर आपके पास होगा ये सब। सो यहाँ पर मैं पूरी डेरिवेशन करा के आपको उसमें नहीं लिखवा रहा, बट लेकिन हाँ आपको बता दिया मैंने क्या है यहाँ पर कि prove reflection using Huygens principle, या आपको क्या करना है, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्लेक्शन दोनों ही यहाँ पर प्रूव करने हैं, और से कंफ्यूज मत होना। अब लैंग्वेज में देखो, लैंग्वेज में इसने और लिख दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि एक ही प्रूफ करोगे आप, नहीं, दोनों प्रूफ करने हैं यहाँ पर आपको। यहाँ पे लैंग्वेज मिस्टेक है बट लेकिन you can't take a risk, ठीक है। पांच मार्क का सवाल है क्योंकि ये तो एक करके आओगे तो तीन नंबर मिलेंगे, ठीक है, तीन नंबर मिलेंगे। एक नंबर तो हाइगेंस प्रिंसिपल का, और दो नंबर एक का रिफ्लेक्शन का, और दो नंबर आपका रिफ्रैक्शन का, ठीक है। तो बेटा डेरिवेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से रट लेना, याद कर लेना, स्टेप बाय स्टेप चार बार लिख लेना, ठीक है। चलिए अगला सवाल, two thin convex lenses of focal length 15 centimetre 30 centimetre are placed in contact, what will be the power of the combination. तो आपके पास दो लेंसेज हैं जिनकी फोकल लेंथ आपको दे रखी है 15 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर, आपको बताना है कि इस कॉम्बिनेशन की पावर क्या होगी। ये सवाल जो है बेटा वो इस वाले सवाल के साथ और में था, ये जो सवाल था इसके साथ सवाल ये और में था, तो आप देख सकते हो कि और में किस तरह के सवाल आपको आते हैं, ठीक है। पेपर के अंदर choice of question is very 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 important because you have 96 questions actual में, you have 96 questions and how much you have to do. आपको करने सिर्फ कितने हैं, 35 पहले सेक्शन में, 10 दूसरे सेक्शन में, तो कितना हो गया 45, एंड तीन क्वेश्चन लास्ट वाले सेक्शन में, तो कितना हो गया 48। सो आपको 96 में से 48 करने हैं, हाफ करने हैं, तो यानी कि आपके पूरे पेपर के अंदर choice of question is very very important कि आप कौन सा क्वेश्चन चूज कर रहे हो करने के लिए, बिकॉज आपके पास हर, आप पढ़ के सारा ही जा रहे हो, फिर भी आपको कोई कोई टॉपिक हो सकता है कि ऐसा हो कि इसमें लेस कॉन्फिडेंट हो, ठीक है, हो सकता है कि इसमें आप ज्यादा ही कॉन्फिडेंट हो, दोनों ही खराब होते हैं। <laughs> कम कॉन्फिडेंट वाला भी खराब होता है, ज्यादा वाला भी खराब होता है, ठीक है, कॉन्फिडेंट होना चाहिए बस। सो, हो सकता है कोई टॉपिक आपने बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ा हो लेकिन वहाँ पे सवाल कुछ गलत आ जाए, ऐसा कुछ आ जाए, उल्टा सीधा कुछ सवाल आ जाए। हो सकता है कि वहाँ पे लैंग्वेज ही गलत तो लिखी हो, हो सकता है कि उसकी वैल्यूज ऐसी गलत दे रखी हो, बाई मिस्टेक ऐसा हो सकता है गलत आ रखी हो। तो क्या करोगे, लगे रहोगे कि यार मैं तो पढ़ के आया था, करना है मुझे, करना है करना है, ऐसा थोड़ी होता है। वो ईगो वाली बात हो जाएगी, ईगो नहीं होनी चाहिए, ठीक है, कभी नहीं होनी चाहिए। सो, क्या करना है हमें, उस क्वेश्चन को देखा नहीं हो रहा है छोड़ दो, स्किप कर दो। We have plenty of choices यार। सत्तर में से पैंतीस ऑब्जेक्टिव करने हैं और इससे चॉइस क्या देगा कोई जिंदगी में आपको, ठीक है। तो बेटा चॉइसेस आपको मिलेंगी, तो बस चॉइस पे ध्यान रखना कि कौन से चॉइस कर रहे हो आप। कोई वहां पर आपको ये जज नहीं कर रहा है कि यार आपने सिर्फ एक ही चैप्टर के सारे क्वेश्चन क्यों करे हैं, बाकी वाले करे ही नहीं। कोई आपसे ये नहीं कहेगा वहां पर कि आपने रे optics से एक भी सवाल क्यों नहीं करा, कोई नहीं कहेगा आपको ऐसा।
ठीक है। तो इसीलिए ध्यान रखना है इस बात का कि अगर आपसे कोई क्वेश्चन ऐसा लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है या इसमें कम कॉन्फिडेंट हो या कुछ भी है, स्किप दैट, स्किप दैट, दूसरा चूज कर लो, बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे पेपर में ना। क्लियर? तो इसी बात का ध्यान रखना। तो देखो अब ये सवाल जो है इसके कंपैरिजन में देखा जाए, यहाँ पर क्या है, मेरे को चार स्टेप लिखने पड़ेंगे, वो भी थ्योरेटिकल, क्योंकि मुझे हर एक के अंदर डिफाइन करना पड़ेगा, डिराइव करना पड़ेगा। एंड उसके कंपैरिजन में मेरे पास ये सवाल है, उसके कंपैरिजन में मेरे पास ये सवाल है। अब इस सवाल का मैं क्या करूंगा, ये सवाल न्यूमेरिकल सवाल है, करना आसान है, न्यूमेरिकल निकालना आसान है, तो मैं इसको करूंगा, ठीक है। तो यही आपको चॉइसेस हैं वहां पर, यही वहां पर चॉइसेस हैं आपके पास, ठीक है। चलिए आ जाओ। तो two, two thin convex lenses of focal length 15 centimetre, 30 centimetre placed in contact, what will be the power of the combination? तो बेटा पावर ऑफ कॉम्बिनेशन ये हो जाएगी, सिंपल कॉन्टैक्ट में रखा हुआ है तो that is P one plus P two, ठीक है, आसान है। एंड व्हाट इज पी वन, ये हो जाएगा वन बाई एफ वन। तो एक काम करते हैं, फोकल लेंथ निकालते हैं, तो पी वन हो जाएगा, ये हो जाएगा one by F one, one by F one, और एक काम करते हैं डायरेक्टली फोकल लेंथ निकालते हैं। सो वन बाई एफ इक्विवेलेंट ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one by F one plus one by F two, तो दैट मीन्स ये आ जाएगा one by fifteen plus one by thirty, तो दैट मीन्स ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा थर्टी और ये आ जाएगा टू प्लस वन, तो यानी कि three by thirty, three by thirty, तो दैट मीन्स यहां से एफ इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, thirty by three, that is ten centimetre. तो दस सेंटीमीटर आ रही है फोकल लेंथ। लेकिन पावर जब भी बात करते हैं तो फोकल लेंथ किसमें लिखते हैं, मीटर में लिखते हैं, तो ये कितना आ जाएगा, that is zero point one metre. Clear, zero point one metre. F equivalent मिल गया बेटा, एफ इक्विवेलेंट मिल गया। तो पावर क्या होती है, पावर होती है वन बाई एफ इक्विवेलेंट किसमें, मीटर में, तो ये हो जाएगा one upon zero point one, that is ten dioptre. तो ten dioptre is the power of this combination, और एक तरह आसानी से आंसर आ गया। Clear? So this is the first part. Second part है ग्लास प्रिज्म म्यू जी इक्वल टू 1.66। आपको ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है जिससे आपने प्रिज्म बनाया है। एंगल ऑफ प्रिज्म भी आपको गिवन है कितना, बहत्तर degree, and is placed in water जहां पर म्यू डब्ल्यू कितना है, that is 1.33। Calculate the value of the minimum deviation produced by prism for parallel incident ray. तो आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है यहां पर बेटा मिनिमम डेविएशन कितना होगा। तो आपने एक फॉर्मूला सीखा हुआ है, and the formula is mu that is equal to sine A plus delta M divided by two divided by sine of A by two.
अब सवाल यहां पर यह है कि आपका जो म्यू है ग्लास का और आपको मीडियम दोनों को दे रखा है, तो बेसिकली यहां पर आपको जो म्यू है उसको यूज करना पड़ेगा। आपको जो यहां पर म्यू लिखना है वो लिखना है ग्लास का with respect to that medium. तो मैं क्या लिखूंगा यहां पर, refractive index of glass with respect to this medium. तो ये हो जाएगा कितना, that is 1.66 divided by 1.33 and this will be equal to sine A plus delta M by 2, A plus delta M by 2 divided by sine A by 2। Clear? इस तरीके से 1.66 अपॉन 1.33, तो ये अप्रोक्सीमेटली कुछ 1.1.66 1.33, तो ये अप्रोक्सीमेटली 1.2 के आसपास आना चाहिए, 1.248 and this will be equal to sine A plus delta M by 2 divided by sine A by 2। ये हो जाएगा आपका साइन 72 बाई 2, यानी कि ये हो जाएगा कितना, that is sine 36 degree. ठीक है, सो यहां से आप क्या करोगे, आप लिखोगे कि sine A plus delta M by 2 and this will be equal to 1.248 into sine 36। अब यहां पर ना डिफिकल्टी है इसको सॉल्व करने में, ठीक है। डिफिकल्टी ये है कि मेरे को साइन 36 की वैल्यू नहीं पता, पहली बात। फिर उसके बाद मैं अगर मैंने गलती से वैल्यू निकाल भी ली अप्रोक्सीमेट करके, जैसे कि मैं कह दूंगा कि यार साइन 31 बाई 2 होता है 0.5, तो थोड़ा सा बढ़ा के लिख देते हैं, तो 0.52 लिख देते हैं, 0.53 लिख देते हैं, इससे ज्यादा क्या बढ़ाएंगे, ठीक है। लेकिन बात यह है कि जब उसको मल्टीप्लाई करूंगा 1.248 के साथ, तो उसके बाद मुझे उसका साइन का इन्वर्स भी लेना पड़ेगा। तो यहां पर हो सकता है कि शायद आई एक्चुअली don't know कि यार आपको एग्जाम के अंदर कोई साइन टेबल की चीज मिलती है कि नहीं है, ठीक है। अगर आपको वहां पर साइन टेबल मिलता है then you can solve this, otherwise question के अंदर वैल्यूज गिवन होनी चाहिए तभी आप इसको सॉल्व कर पाओगे, अदरवाइज आप इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। सो, अगर सॉल्व नहीं कर पाओगे तो सवाल यहीं पे छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप पूरा एक सॉल्व कर लेंगे इसको पूरा, जहां तक जहां तक इसको रिड्यूस कर सकते हैं वहां तक रिड्यूस कर देंगे एंड छोड़ देंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास सुविधा हुई कि आप साइन टेबल देख सकते हो, साइन टेबल अगर मिलता है अलग से तो आप साइन टेबल देख सकते हो, या फिर आपको अगर वैल्यूज गिवन होगी तो आपका फायदा है, तो मतलब आप उस सवाल को आगे कंटिन्यू कर सकते हो। अदरवाइज आपको इसको जितना रिड्यूस करना चाहो उतना रिड्यूस कर दो बस, तब छोड़ दो उसके बाद, ठीक है। सो जितना मैंने अप्रोक्सीमेट किया था इसको वो कुछ इस तरीके से था कि 1.248 और साइन 36, साइन 36 अप्रोक्सीमेटली 0.53 के आसपास चला जाएगा। ये आपका कितना है 1.268 है, ठीक है, 1.268 और ये है, तो ये जो है ना ये a plus delta m by two Delta m by two, this will be equal to sine inverse 1.248 into sine 36, ऐसा कुछ होगा ये, ठीक है। इसकी वैल्यू रखोगे, इसका साइन इनवर्स लोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली आता है कुछ 47 डिग्री 12 मिनट्स, ठीक है, ये ऐसा कुछ आता है। अब ये कैसे आएगी value, this is from the sine table. ये आपको वैल्यू कहाँ से निकाल पाओगे, ये वैल्यू आप साइन टेबल से निकाल पाओगे। अगर आपको साइन टेबल पेपर में दी हुई है तो, तो ठीक है, नहीं दी हुई है तो कैसे निकालोगे, पॉसिबल नहीं है, ठीक है, साफ साफ कह रहा हूँ पॉसिबल नहीं है, ठीक। मैंने देख के निकाली है, ठीक है, मैंने देख के निकाली है। सो ये आ जाएगा कितना, that is A plus delta M by two. तो यहां से आप लिखोगे कि ए प्लस डेल्टा एम ये हो जाएगा कितना, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 47 टू 94 एंड 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो 24 मिनट। ए की वैल्यू है कितनी, 72, तो डेल्टा एम कितना आ जाएगा 94 degree 12 minute, 24 minutes, 24 minutes minus 72 degree, तो ये आ जाएगा कितना 22 degree and 24 minute. And this is your minimum deviation. Clear, that is 22 degree and 24 minute. Again repeating बेटा, यहां पर आपको यहीं तक छोड़ना पड़ेगा सवाल को, अदरवाइज अगर आपको साइन टेबल नहीं दी होगी तो मैंने साइन टेबल का यूज करके इसकी वैल्यू निकाली है, ठीक है, तो तब जाके मैं निकाल पाया हूं, आपको वहां नहीं मिलेगी ये चीज, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको सवाल को जितना मिनिमम रिड्यूस कर सकते हो वहीं तक कर देना, अदरवाइज साइन टेबल आपको मिलेगी पेपर के अंदर, ठीक है। चलिए next, a convex lens n equal to 1.5 is immersed in water, n equal to 1.33, then it will behave as a, तो कैसा बिहेव करेगा ये? अब एक बात बताओ, मैंने आपको सिखाया था कि अगर आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास का वो बड़ा हो किससे, मीडियम से, तो उसका नेचर चेंज नहीं होता है। कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है, ये होता है कन्वर्जेंट लेंस होता है। कैसा लेंस होता है बेटा, this is a convergent lens. कैसा होता है, कन्वर्जेंट लेंस। एंड कंडीशन क्या है कि आपका ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम से बड़ा है, अगर बड़ा है तो nature will remain same, nature नहीं बदलेगा, nature will remain same, nature नहीं बदलेगा। एंड नेचर नहीं बदलेगा तो इसका मतलब it will remain converging, it will remain converging. हो गया आसान। तो अब याद है, आप समझ में आ रहा होगा जो मैं स्टार्टिंग में आपको बताया था वो कितना इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो उस बात का ध्यान रखना कि आपका ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ही और मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से पता कर सकते हो कि उसका नेचर कैसा हो जाएगा। Clear? Next, a convex lens is dipped in a liquid whose refractive index is equal to the refractive index of the material of the lens, then its focal length will become. तो बेटा क्वेश्चन तो रिपीट हो गया।
सो ये तो इनफाइनाइट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बेटा रिपीट हो गया यहाँ पर सवाल, ये ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर हो जाएगा, तो one by F this is equal to mu g by mu m minus one into one by R one minus one by R two. So ये हो जाएगा जीरो। सो दैट मीन्स यहाँ से क्या आ जाएगा, focal length will be one by zero, that is infinite. Clear? Infinite. तो फोकल लेंथ क्या हो रही है बेटा? फोकल लेंथ हो गई infinite. Clear? Next, light owes its colour to. अब लाइट का कलर किसकी वजह से होता है? लाइट का कलर किसकी वजह से होता है? एक बात बताओ, आपके पास एक लाइट आ रही है, ठीक है, अलग अलग फोटो, फोटॉन्स है उसके अंदर। क्या फोटॉन की जो स्पीड होती है, हर एक फोटॉन की जो स्पीड होती है, क्या वो अलग अलग होती है? हर एक फोटॉन जो आ रहा है उस लाइट के अंदर, क्या उसकी स्पीड अलग अलग है? नहीं, सब एक ही स्पीड से आते हैं, सबकी स्पीड सेम होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। अगर ऐसा है तो इसका मतलब आपकी जो लाइट है बेटा, वो आपकी जो कलर है उसका, वो वेलोसिटी पर डिपेंड तो नहीं करता, वेलोसिटी पर डिपेंड तो नहीं करता, क्योंकि हर एक फोटॉन की जो वेलोसिटी होती है दैट इज सेम। तो लाइट का कलर वेलोसिटी से तो हो नहीं सकता, चाहे रेड लाइट हो, चाहे वो येलो लाइट हो, चाहे कोई सी भी लाइट हो, स्पीड तो सबकी सेम रहती है। तो इसका मतलब इससे उसका कोई लेना देना नहीं है, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात, एम्पलीट्यूड से क्या लेना देना? एम्पलीट्यूड तो बदलता रहता है, वो किसके ऊपर डिपेंड करता है? सोर्स कैसा है उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो एम्पलीट्यूड का तो कलर से कोई लेना देना है ही नहीं। फेज से क्या लेना देना? फेज तो आपको बताएगा कि बस भाई कितना पोजीशन क्या है, तो फेज से भी कोई लेना देना नहीं है, तो ये भी हटा दो। तो अब बात आती है किसकी? फ्रीक्वेंसी की। तो बेटा फ्रीक्वेंसी से पता चलता है कि आपकी लाइट जो है वो कौन से कलर की होगी, बिकॉज द फ्रीक्वेंसी बताती है क्या, आपकी एनर्जी ऑफ दैट लाइट, और जो कलर्स होते हैं वो सब उसी से रिलेट, उसी का खेल है, ठीक है। आप एनर्जी को क्या लिखते हो? एनर्जी को आप लिखते हो एच न्यू, या फिर आप लिखते हो एच सी बाई लैम्डा। अब आप यहाँ पर वेवलेंथ भी नहीं कहोगे आंसर, पता है आप आंसर इसका वेवलेंथ भी नहीं कहोगे। वाई वेवलेंथ क्यों नहीं कहोगे सर? अब बेटा वेवलेंथ मैं इसलिए नहीं कहूंगा क्योंकि, क्योंकि लेट सपोज कि मेरे पास एक ऐसा ग्लास है, लेट सपोज कि मेरे पास एक ऐसा ग्लास है एंड इस ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है कुछ, लेट से थ्री बाई टू, एग्जांपल दे रहा हूं आपको, ठीक है, ध्यान से सुनना इस बात को, क्योंकि आप एच न्यू लिख के एच सी बाई लैम्डा लिख दोगे, कहोगे सर या फ्रीक्वेंसी कहूं चाहे लैम्डा कहूं एक ही बात है। नहीं, एक बात नहीं है। वाई? यो की बेटा अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लैम्डा है और यहां से लेट सपोज कि आप एक रेड लाइट लेके आए हो, एक काम करते हैं रेड, रेड कलर से बना लेते हैं। सो आप लेट सपोज कि आपने रेड लाइट यहां पर इंसिडेंट करी है इस तरीके से, रेड लाइट, ठीक है, क्या होगा?
जब ये एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर आएगा तो इसकी वेवलेंथ क्या होती है, रिड्यूस करती है by a factor of mu. So अगर यहां पर लेट से ये लैम्डा है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू मान लेते हैं, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू मान लेते हैं, तो क्या होगा बेटा, यहां पर जो वेवलेंथ होगी, यहां पर जो वेवलेंथ होगी अंदर लैम्डा डैश, वो क्या हो जाएगी, lambda by mu. And let suppose, let suppose कि ये बराबर आ गई किसके, लैम्डा येलो के, ये बराबर आ गई किसके, लैम्डा येलो के। सपोज कर लो, अज्यूम कर लो, ठीक है। सपोज किया कि ये जो वेवलेंथ हमने रेड डाली थी इसके अंदर, उसकी वेवलेंथ रिड्यूस होती है जब मीडियम चेंज होता है। मीडियम चेंज होने से आपका रिड्यूस हुई वेवलेंथ क्या बन गई, ये बराबर आ गई लेट से लैम्डा येलो के। तो क्या अब ये येलो कलर की दिखाई देगी क्या? रेड लाइट तो रेड लाइट ही रहेगी ना, रेड लाइट तो रेड लाइट ही रहेगी, अंदर अभी भी ये रेड ही रहेगा। वेवलेंथ भले ही बदल गई, वेवलेंथ भले ही बदल गई, एनर्जी थोड़ी बदली, एनर्जी तो नहीं बदली ना। क्यों? क्योंकि फ्रीक्वेंसी विल रिमेन सेम। जब भी मीडियम चेंज होता है बेटा फ्रीक्वेंसी सेम रहती है। तो इसीलिए जो लाइट का कलर होता है ना वो वेवलेंथ से भी नहीं बता सकते, भले ही आप उसकी एनर्जी को एच सी बाई लैम्डा लिख रहे हो फिर भी नहीं बताओगे। So wavelength is also not the answer, wavelength भी आंसर नहीं है बेटा, ठीक है, वेवलेंथ भी आंसर नहीं है। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना, सिर्फ और सिर्फ फ्रीक्वेंसी ही ऐसी है जो आपकी लाइट के कलर को बताती है। Clear? So the correct answer is option A, that is frequency, that is frequency. Clear? आई बात समझ की वेवलेंथ क्यों नहीं होती? चलिए अगला सवाल, which one of the following has the maximum refractive index? सबसे ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसका होता है बेटा? इसका आंसर है डायमंड। कितना होता है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? होता है 2.42 के बराबर, बहुत ज्यादा होता है ये, ठीक है। और इसी बात में एक और बात बता देता हूं क्या, जिसमें मैक्सिमम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है इसका वो क्या होता है, दैट इज मैक्सिमम कितना, 2.42। एंड अगर ऐसा है तो बेटा इसके लिए मैं क्रिटिकल एंगल लिख सकता हूं कितना, sine C will be equal to 1.242। तो ये आ जाता है क्रिटिकल एंगल कितना, अप्रोक्सीमेटली 23 डिग्री, और आई कैन से 24.2 डिग्री आता है, ठीक है, मोर प्रिसाइजली 24.2 डिग्री के आसपास आता है। अब देखो कितना छोटा एंगल है, कितना कम क्रिटिकल एंगल आया है। ज्यादा जितना कम क्रिटिकल एंगल आएगा उतने ज्यादा चांसेस है किसके, टीआईआर के। तो डायमंड कटर्स होते हैं ना, जो डायमंड काटते हैं वो यही करते हैं, उस क्रिटिकल एंगल तो उसका बहुत छोटा है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, उसका डिजाइन इस तरीके से रखते हैं कि आपको जितनी भी लाइट होती है उनका एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होता है वो नियरली इससे ज्यादा ही होता है, नियरली इससे ज्यादा ही होता है। So for T I R, for TIR. देखो आई क्या हो सकता है, I can be, I can be greater than this 24.2 to 90 degree. बहुत बड़ी रेंज मिल गई मेरे को, 24 डिग्री से 90 डिग्री तक मैं कुछ भी कर दूँगा, क्या होगा उसका, टीआईआर होगा। एंड इसी कारण की वजह से this is the reason, this is the reason क्या कि डायमंड आपका चमकता है, that is sparkling of diamond, that is sparkling of diamond. Clear? So that means option 4 जो है वो सही हो जाएगा। एंड रिमेंबर कि ये किसकी वजह से हो रहा है, sparkling of diamond, that is TIR. किसकी वजह से? टीआईआर। क्लियर? तो डायमंड की स्पार्कलिंग का रीजन भी क्या है, टीआईआर है। एंड रीजन क्यों है ये? क्योंकि बेटा टीआईआर के लिए मेरे पास एंगल ऑफ इंसिडेंस की रेंज बहुत ज्यादा है। 24 डिग्री से लेकर 90 डिग्री तक मैं कोई सा भी एंगल रखूँगा, लाइट का क्या होगा, टीआईआर होगा, मतलब वो अंदर ही घूमती रह जाएगी डायमंड के और वो चमकेगा। Clear? It will sparkle. Next, magnifying power of a astronomical telescope for a normal adjustment is. तो नॉर्मल एडजस्टमेंट में क्या होता है ये आपसे पूछ रहा है। तो बेटा नॉर्मल एडजस्टमेंट का मतलब क्या है? What do you mean by normal adjustment? Normal adjustment का मतलब है कि आपकी जो फाइनल इमेज है वो कहाँ बन गई, इन्फिनिटी पर बन गई। कहाँ बन गई? इन्फिनिटी पर बन गई। एंड अगर इन्फिनिटी पर बन गई तो देखो ये आपका जो m होता है that is minus F naught one plus one plus F E one plus, sorry हम तो नॉर्मल एडजस्टमेंट की बात कर रहे हैं ना, नॉर्मल एडजस्टमेंट की, सॉरी। तो नॉर्मल एडजस्टमेंट क्या हो जाएगा, this will be equal to minus F naught by F E. क्या हो जाएगा, that is minus F naught by F E, क्योंकि फाइनल इमेज जो है वो कहाँ बन रही है, वो बन रही है बेटा इन्फिनिटी पे। कहाँ पे बन रही है, इन्फिनिटी पे बन रही है। एंड अगर इन्फिनिटी पे बन रही है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, minus F naught by F E. Clear? तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन ए जो है वो हो जाएगा सही, that is minus F naught by F E. Clear? Next, the deviation of a thin prism of a refractive index n and angle of prism A is. तो यहाँ पर आपको क्या बताना है, डेविएशन बतानी है किसकी, deviation of a thin prism of a refractive index n and angle of prism A. So अगर थिन प्रिज्म है तो देखो म्यू क्या होता है, और आई कैन सी यहाँ पे एन लिखा हुआ है तो एन लिख लेते हैं। So n will be equal to sine sine A plus delta M by two divided by sine A by two. Now इसने कहा थिन प्रिज्म, क्या कहा, थिन प्रिज्म। पहली बात, अगर थिन प्रिज्म का है तो इसका मतलब जो एंगल ऑफ रिफ्रैक्टिंग एंगल होता है that is less than 10 degree. पहली बात तो इसको याद रखना।
कि जब भी आपका एंगल ऑफ प्रिज्म जो है वो 10 डिग्री से कम होगा तब आप क्या कहोगे कि उसको वो थिन प्रिज्म है। एंड अगर ऐसा है तो इसका मतलब देखो कि अगर आपका थीटा स्मॉल होता है, अगर थीटा इज स्मॉल तो बेटा जो साइन थीटा होता है that can be approximated as theta. Clear? ये अप्रोक्सीमेशन गणित का ही है, ठीक है। अगर साइन थीटा छोटा होता है तो हम उसको थीटा के बराबर ले सकते हैं। एंड अगर ऐसा है तो एक बात देखो, तो यहाँ से आ जाएगा n will be equal to sine, sine तो हट ही जाएगा, तो ये आ जाएगा कितना, that is a plus delta m by two divided by a by two. तो यहाँ से देखो 2 से 2 कैंसिल आउट हो जाएगा, तो you are getting N A will be equal to A plus delta M. That mean deviation कितना आ जाएगा, तो डेविएशन आ जाएगा यहाँ से कितना, that is a common ले लो तो यानी कि एन माइनस वन। क्लियर? तो डेविएशन कितना आ रहा है for a thin prism, that is a into N minus one, यानी कि ऑप्शन 2 जो है वो हो जाएगा सही। क्लियर? आसान एकदम। तो रिमेंबर ये आपका जनरल होता है, ये आपका जनरल होता है, एंड ये किसके लिए है, this is for thin prism. ठीक है। Next, the cylindrical lenses are used to correct the eye defect called. कौन से डिफेक्ट के लिए हम लोग सिलेंड्रिकल लेंसेज का उपयोग करते हैं? तो बेटा सिलेंड्रिकल लेंसेज का उपयोग करते हैं हम लोग एस्टिग्मेटिज्म में। किसमें? एस्टिग्मेटिज्म में। इसमें होता है क्या है कि हमारे जो परपेंडिकुलर एक्सिस होता है ना, उसमें मेरे को ऑब्जेक्ट जो बराबर दिखाई नहीं देता। मतलब एक तरफ मेरे को मोटा दिखाई देगा, एक तरफ मेरे को पतला दिखाई देगा, एक तरफ चौड़ा दिखाई देगा, एक तरफ कम दिखाई देगा, ऐसा। तो जो मेरी ऑर्थोगोनल एक्सिस होती है, मतलब अगर लेट से एक एक्सिस ऐसे, एक एक्सिस ऐसे है, ठीक है, सो एक मेरे को क्या दिखाई देगा, बल्जिंग सा दिखाई देगा, वो दोनों तरफ मेरे को बराबर दिखाई नहीं देगा। लेट सपोज आपके पास एक क्यूब रखा हुआ है इस तरीके का, तो आपको वो हो सकता है कि ऐसा दिखाई दे कि वो ऐसे फूला हुआ दिखाई दे साइड से, या फिर आपको ऐसा दिखाई दे कि ऊपर से वो आपको लंबा दिखाई दे या छोटा दिखाई दे। मतलब जो एक्चुअल डायमेंशन होगी उसमें से एक डायमेंशन में वो खराब दिखाई देगा, ठीक है। तो दैट इज योर एस्टिग्मेटिज्म, ठीक। करेक्शन लेंस लिखना चाहते हो तो मायोपिया के लिए क्या करते हैं बेटा, मायोपिया के लिए कौन सा यूज करते हैं, कॉन्केव यूज करते हैं। हाइपरमेट्रोपिया के लिए क्या यूज करते हैं, कॉन्वेक्स यूज करते हैं। एंड प्रेसबायोपिया के लिए क्या यूज करते हैं बेटा, बाईफोकल लेंस, ठीक है। कैसे यूज करते हैं, बाईफोकल लेंस। और सिलेंड्रिकल लेंस यूज करते हैं किसके लिए, एस्टिग्मेटिज्म के लिए, ठीक है। किसके लिए, एस्टिग्मेटिज्म के लिए, ठीक। चलिए next, the wave front due to a point source at a finite distance from the source is. तो सोर्स से फाइनाइट डिस्टेंस पर, फाइनाइट डिस्टेंस पर, देख रहे हो मेंशन कर रहा है फाइनाइट डिस्टेंस। पता है क्यों मेंशन कर रहा है फाइनाइट डिस्टेंस, अभी बताता हूं। देखो आपने कहा कि मेरे पास एक पॉइंट सोर्स है, आपने कहा कि मेरे पास एक ऐसा पॉइंट सोर्स है लाइक दिस, इस तरीके का, एंड इससे क्या स्फेरिकल वेव फ्रंट निकलते हैं इस तरीके के, इस तरीके के क्या निकलते हैं, स्फेरिकल वेव फ्रंट निकलते हैं ऐसे, इस तरीके से। अब मुझे एक बहुत छोटी सी बात बताओ, जैसे जैसे मैं इस पॉइंट सोर्स से दूर जाता जाऊंगा, क्या ये जो स्फेरिकल सरफेस है इसका रेडियस बड़ा होता जाएगा? होगा, बिल्कुल होगा। Let's say like this, let's say like this, let's say like this, let's say like this, let's say like this and let's say like this, और यहां, यहां बन जाएगा क्या, यहां बन जाएगा क्या, इस तरीके से ऐसे। जितना बड़ा सर्कल बनेगा क्या उतना बड़ा रेडियस होगा? अर्थ की बात करो, अर्थ क्या है, नियरली स्फेरिकल मान लेते हैं, ठीक है, एक्चुअल शेप तो हमें पता ही कुछ और होती है, बट लेकिन मैं कहता हूँ कि स्फेरिकल है। अर्थ पे खड़े हो सामने देखते हो क्या दिखाई देता है, हॉरिजॉन्टल दिखाई देता है, क्यों? वो तो स्फेरिकल है, कर्व क्यों नहीं दिखाई दिया? हॉरिजॉन्टल दिखाई देता है ना, क्यों दिखाई देता है? क्योंकि उसका रेडियस बहुत बड़ा हो गया। तो जब मैं यहां पर खड़ा होकर देखूंगा बेटा तो मेरे को लगेगा कि ये तो बेटा हॉरिजॉन्टल है। कैसा है? हॉरिजॉन्टल है, लीनियर है। तो पॉइंट सोर्स की वजह से फाइनाइट डिस्टेंस पर तो वो स्फेरिकल रहता है, तो आंसर हो गया स्फेरिकल। क्लियर? लेकिन जैसे जैसे मैं इस सोर्स से दूर जाता जाऊंगा ये स्फेरिकल जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर? प्लेनर में। किसमें? प्लेनर में, क्योंकि इनफाइनाइट प्लेनर, एक प्लेन का जो रेडियस होता है वो कितना होता है? इनफाइनाइट होता है। एक स्ट्रेट लाइन का जो रेडियस होता है वो कितना होता है? इनफाइनाइट होता है, क्योंकि वो स्ट्रेट है ना, मुड़ ही नहीं रहा कहीं पर, तो उसका मुड़, मतलब हम क्या कहेंगे कि वो कहीं इनफाइनाइट जाके उसका रेडियस होगा जहां पर वो मुड़ रहा होगा। सो प्लेन के लिए जो रेडियस होता है वो इनफाइनाइट हो जाता है। तो अगर मैं इन जनरल लिखूं, इन जनरल, इन जनरल, तो बेटा in general wave front, wave front of a point source, of a point source is spherical as well as, as well as planar, as well as planar. Clear? भूलना मत इस बात को, ठीक है, भूलना नहीं इस बात को।
ठीक, भूलना नहीं इस बात को। क्या? In general wave front of a spherical surface, point source is a point source is a spherical as well as planar. ठीक, नहीं भूलना। एंड फाइनाइट डिस्टेंस पर अगर पूछे तो, तो आंसर क्या है? स्फेरिकल सिर्फ। ठीक है, जैसे यहाँ पर पूछा उसने, उसने मेंशन किया कि फाइनाइट डिस्टेंस पर क्या होता है, तो उसका आंसर क्या है? स्फेरिकल। ठीक है, चलिए अगला सवाल। The equivalent focal length of a two lenses in contact having power minus fifteen diopter and plus five diopter क्या होगा? माइनस पंद्रह डी और प्लस पंद्रह डी, तो इक्विवेलेंट पावर निकाल दें क्या? सो इक्विवेलेंट पावर हो जाएगी P one plus P two, तो यानी कि ये हो जाएगी माइनस पंद्रह प्लस पांच, तो कितना हो गया? माइनस दस डायोप्टर। तो आपका कहेंगे एफ इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा? एफ इक्विवेलेंट ये आ जाएगा वन बाई पी, यानी कि one upon one upon minus ten, that is minus का जीरो पॉइंट वन मीटर, यानी कि माइनस का टेन सेंटीमीटर। क्लियर? तो यानी कि ऑप्शन टू जो है वो हो जाएगा सही। ठीक है, बताना कैसा बिहेव करेगा कॉम्बिनेशन, कैसा बिहेव करेगा, कमेंट में बताना जरा कैसा बिहेव करेगा। तो combination will behave like which kind of lens, कौन से लेंस की तरह बिहेव करेगा ये। ठीक है, चलिए अगला सवाल। Two thin convex lenses of power plus five and plus four diopter are placed coaxially at a distance 10 centimeter. Find the focal length of the combination. तो कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ बताइए। अब की बार जो है वो कुछ डिस्टेंस पर रखे हुए हैं, कितने? 10 सेंटीमीटर के। ठीक है, 10 सेंटीमीटर के। तो बेटा पावर जो होती है वो होती है P one plus P two minus D P one P two, जहां पे डी क्या है? दोनों लेंसेज के बीच का डिस्टेंस होता है। तो पहले की पावर है 5, दूसरे की पावर है 4, माइनस डी 10 सेंटीमीटर, तो यानी कि उसको मीटर में करोगे तो कितना आ जाएगा? 0.1 मीटर, तो यह आ जाएगा माइनस 0.1, पी वन हो जाएगा 5, पी टू हो जाएगा 4, तो यह आ जाएगा 9 माइनस फाइव फोर ट्वेंटी इंटू point one, तो यह आ जाएगा 2, तो यानी कि 7। तो इक्विवेलेंट पावर जो आ रही है वो कितनी आ रही है? 7 डायोप्टर। हमें क्या निकालना है? हमें निकालनी है बेटा focal length of the combination. तो फोकल लेंथ क्या होती है? That is equal to 1 by P, यानी कि 1 बाई सेवन। अब सेंटीमीटर में कर लेते हैं तो क्या आ जाएगा? इंटू 100 करना पड़ेगा, तो यह आ जाएगा 100 by seven centimetre, and this is the focal length of this combination.
क्लियर? आसान एकदम। तो बस क्या याद करना है बेटा, ये फॉर्मूला याद करना है। इसका रिवर्स क्या होगा, one by F that will be equal to one by F one plus one by F two minus D F one F two. Clear? D F one F two. चलिए अगला सवाल, differentiate between primary rainbow and secondary rainbow. अरे सर ये क्या कह रहे हो, दो दो रेनबो होते हैं का? एक ही तो होता है, ऐसे चमकता है वो, एक ही चमकता है बस, वो भी कभी कभी चमकता है, वो भी कभी कभी चमकता है, ऐसा दिखता है कुछ, ऐसा ऐसा, है ना। लेकिन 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 प्राइमरी और सेकेंडरी में ना कलर के ऑर्डर का फर्क हो जाता है, कलर के ऑर्डर का फर्क हो जाता है। जो आपने प्राइमरी रेनबो जनरली देखते हैं हम लोग, वो कौन सा होता है, that is V I B G Y O R, ऐसा दिखता है, विबग्योर। टॉप पर रेड दिखता है, उसके नीचे बाद ऐसे चलता रहता है, ठीक है। टॉप पर रेड है, टॉप पर रेड है और सबसे नीचे कौन है, वायलेट है। ये आपका प्राइमरी हो गया, ये आपका क्या हो गया, प्राइमरी हो गया। लेकिन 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 कुछ ऐसी कंडीशन भी हो सकती है कि आपके पास, कुछ ऐसी कंडीशन भी हो सकती है आपके पास कि ये रिवर्स हो जाए, ये रिवर्स हो जाए। रिवर्स ऑर्डर का मतलब पता है क्या है कि यहां आ जाए रेड और यहां बन जाए आपका वॉयलेट। टॉप तो वही रहेगा ना, तो ऐसे बनाते हैं। अब की बार वॉयलेट आपका ऊपर हो गया, यहां पर क्या था देखो, यहां पर रेड ऊपर है और यहां पर कौन ऊपर है, वॉयलेट ऊपर है। तो ऐसा क्या ही हो गया कि जो ये अलग अलग आपको दिखने लगे हैं। तो एक क्या आप, ये आपका है प्राइमरी, ये आपका हो जाएगा सेकेंडरी। तो this is primary, this is primary and ये हो जाएगा सेकेंडरी, दिस इज सेकेंडरी, ठीक है, दिस इज सेकेंडरी। तो ऐसा क्या हुआ कि आपको अलग अलग फिनोमेना, अलग अलग रेनबो दिखाई दे रहे हैं। तो बेटा प्राइमरी रेनबो के अंदर तीन फिनोमेना होते हैं जिसकी वजह से वो आपको ऐसा दिखता है, ठीक है, तीन फिनोमेना होते हैं।
प्राइमरी के अंदर सबसे पहले होता है बेटा रिफ्रैक्शन। सनलाइट से लाइट रे एंटर करती है और हो जाता है रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन। देन वो उस पानी की बूंद के अंदर एक बार क्या करती है, टकराती है और क्या हो जाता है उसका इंटरनल रिफ्लेक्शन। अंदर ही अंदर क्या होता है उसका internal reflection. We are not talking about TIR, हम क्या कह रहे हैं, इंटरनल रिफ्लेक्शन, ठीक है। अंदर ही अंदर उस पानी की बूंद के अंदर उसका रिफ्लेक्शन हो जाता है। एंड तीसरा फिर उसके बाद वापस से क्या हो जाता है, रिफ्रैक्शन, जो बाहर आने के लिए होता है, ठीक है, बाहर आने के लिए होता है। ऐसा होता है प्राइमरी के अंदर, ठीक है। एंड उसके बाद जो आपका एंगल्स बनते हैं, जिस एंगल से वो बाहर निकलता है उसका जो डेविएशन आता है वो अलग-अलग होता है। डेविएशन, डेविएशन क्या होता है? Deviation is equal to mu minus one into A, यानी कि डेविएशन आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर डिपेंड करेगा। और वॉयलेट का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैक्सिमम होता है, म्यू वॉयलेट क्या होता है, मैक्सिमम होता है, जबकि म्यू रेड क्या होता है, वो मिनिमम हो जाता है। म्यू रेड क्या होता है, मिनिमम हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि रेड वाले का डेविएशन कम होगा, नॉर्मल केसेस की बात कर रहे हैं, इसमें डेविएशन कम आता है, उसमें डेविएशन ज्यादा आएगा वॉयलेट में। सो होता क्या है, इस तरीके से चलती है कहानी। तो जब बाहर निकलते हैं तो बाहर निकलने पर बेटा रेड वाले का डेविएशन जो है वो कुछ 52 डिग्री पे होता है, कुछ 53 डिग्री पर होता है, एंड जो आपका वॉयलेट का होता है वो कुछ 42 डिग्री के आसपास होता है। तो कुछ ऐसा रिलेशन होता है इनके बीच में, ठीक है। 40 या 42 के आसपास होता है शायद, ऐसा कुछ। 40 वॉयलेट के लिए एंड 42 43 आपका रेड के लिए, ऐसा कुछ होता है, नॉट एग्जैक्टली रिमेंबर, ठीक है, बट ऐसा ही कुछ होता है। सो, ये जो प्राइमरी है इसमें क्या क्या हुआ, रिफ्रैक्शन हुआ, इंटरनल रिफ्लेक्शन हुआ एंड रिफ्रैक्शन हुआ, ठीक है। Refraction, internal reflection and again refraction, again refraction. Now जब अगेन रिफ्रैक्शन हुआ, सो इसमें क्या हुआ फिर, इसमें इसमें क्या फर्क है, ये आपका secondary, this is secondary, this is secondary. इसके अंदर क्या होता है, सबसे पहले होता है रिफ्रैक्शन, फिर होता है क्या, internal reflection, internal reflection and फिर से होता है इंटरनल रिफ्लेक्शन, फिर से इंटरनल रिफ्लेक्शन एंड फिर आता है रिफ्रैक्शन, फिर आता है रिफ्रैक्शन। तो सेकेंडरी रेनबो के अंदर बेटा चार प्रोसेसेस होते हैं, चार फिनोमेना होते हैं, जबकि आपका जो प्राइमरी होता है, प्राइमरी रेनबो होता है, उसके अंदर सिर्फ तीन ही होते हैं, ठीक है। सो क्या फर्क है इनके अंदर, प्राइमरी के अंदर बेटा क्या होता है, आपका वॉयलेट नीचे होता है, रेड टॉप पर होता है, लेकिन सेकेंडरी के अंदर वॉयलेट टॉप पर होता है और रेड नीचे होता है। तो ऑर्डर आपका रिवर्स हो जाता है, ऑर्डर आपका रिवर्स हो जाता है। तो ये आपका रीजन है किसका, आपके प्राइमरी और सेकेंडरी रेनबो में डिफरेंशिएशन है, ठीक है।
दो बातें लिखनी है आपको। सबसे पहले क्या, आपको फिनोमेना लिखने हैं प्राइमरी के अंदर क्या क्या होते हैं, ठीक है, और सेकेंडरी में क्या क्या होते हैं। देन आपको कलर का ऑर्डर लिखना है कि टॉप पर कौन होता है और बॉटम पे कौन होता है, दैट्स इट। इतना ही लिखना है आपको प्राइमरी और सेकेंडरी रेनबो के अंदर। हाँ, डायग्राम, डायग्राम भी आप बना सकते हो, ठीक है, डायग्राम बना सकते हो। सो डायग्राम बनाने की कोशिश कर लेते हैं। तो डायग्राम बनाने की अगर मैं कोशिश करूं तो देखो कैसे बनता है कुछ कुछ डायग्राम, कि यहाँ पर आपकी पानी की बूंद होती है इस तरीके से, ठीक है, लाइक दिस, एंड यहां से सनलाइट आती है इस तरीके से, this is the sunlight, sunlight, and यहां पर कहीं नॉर्मल बनेगा ऐसा, यहां पर कहीं नॉर्मल बनेगा इस तरीके से, लाइक दिस। तो क्या होगा, rare to denser towards the normal, like this, इस तरीके से। एंड यहां पर हो जाता है इसका रिफ्लेक्शन, यहां पर क्या हो जाता है इसका रिफ्लेक्शन। एंड जब इसका रिफ्लेक्शन होता है यहां पर तो ये है देखो क्या टी आई आर, यहाँ सॉरी नॉर्मल। एंड अब क्या होगा, अब ये आ रही है डेंसर टू रेयर, तो क्या होती आती है, अवे निकलती है। कैसे निकलती है, अवे निकलती है। सो समवेयर लाइक दिस, इस तरीके से, समवेयर लाइक दिस, इस तरीके से, इस तरीके से। क्लियर? सो रेड वाली जो होती है उसका डेविएशन ज्यादा होता है as compare to this violet one, तो इसीलिए आपका होता है क्या, रेड वाला जो होता है वो ऊपर चला जाता है और आपका ब्लू वायलेट वाला नीचे आ जाता है, ठीक है। नाउ प्राइमरी में ये आपका प्राइमरी है, this is your primary, this is your primary. Secondary में क्या होता है, सेकेंडरी में क्या होता है, ये आपके पास ड्रॉप इस तरीके से, एंड लाइट रे जो है वो ऐसे एंटर करती है, लेट से सनलाइट ऐसे एंटर करती है यहाँ से ऐसे करके, एंड ये इसका नॉर्मल इस तरीके से, डेंसर टू रेयर, तो towards the, towards the normal bend होगी। एक बार यहाँ आई, एक बार यहाँ आई, फिर यहां से इसका रिफ्लेक्शन हुआ लाइक दिस, इस तरीके का, एंड फिर एक रिफ्लेक्शन जो है वो यहां पर होता है इस तरीके से, एंड फिर वो बाहर निकलती है। तो जब यहां से बाहर निकलती है तो कैसे निकलती है, कुछ इस तरीके से, अवे फ्रॉम द नॉर्मल, तो ऐसे जाती है इस तरीके से। क्लियर, इस तरीके से। तो this is a very rough diagram, ठीक है, this is a very rough diagram. तो this is a sunlight, sunlight यहां से एंटर करती है, ऐसे निकलती है, ऐसे निकलती है और यहां से ऐसे बाहर आ जाती है, ठीक है। तो this is the final one, this is the final one. तो ये आपका सेकेंडरी का है, this is the case of secondary rainbow. तो डबल रिफ्लेक्शन की वजह से जो है वो ऑर्डर जो है वो रिवर्स हो जाता है, इस डबल रिफ्लेक्शन की वजह से वो ऑर्डर रिवर्स हो जा रहा है, ठीक है। चलिए Next, the velocity of light in medium A is v and velocity of light in medium B is 2v. If the refractive index of medium A is mu A and refractive index of medium B is mu B, then what will be the value of mu A by mu B? तो आपको mu A by mu B की वैल्यू बतानी है क्या होगी अगर आपको वेलोसिटीज गिवन हो। तो बेटा ये तो डेफिनेशन पर आ गया किसकी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की डेफिनेशन क्या होती है। So this mu, this is equal to C by V, ये डेफिनेशन होती है। Speed of light in vacuum divided by speed of light in medium, तो ये बन जाता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। सो इसने कहा कि म्यू ए है, म्यू ए है एंड इसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसमें स्पीड कितनी है, मीडियम ए में है v, तो c by v and mu B कितना है, ये है आपका c by two v. निकालना क्या है, mu A by mu B, तो रेशियो ले लो इनका बस। So mu A by mu B ये आ जाएगा कितना, दैट इज सी से सी कैंसिल आउट हो जाएगा, वी से वी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। So mu A by mu B कितना आ रहा है, 2 आ रहा है। So the answer is 2। Clear? तो जिसमें स्पीड ज्यादा होती है वो कौन सा मीडियम होता है, रेयरर मीडियम होता है। ठीक है, जिसमें स्पीड ज्यादा होती है, जितनी ज्यादा स्पीड उतना कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जितनी ज्यादा स्पीड उतनी कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जितनी कम स्पीड उतना ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। क्लियर? चलिए अगला सवाल, draw with neat diagram, describe the construction and working of an astronomical telescope and find its magnifying power. तो आपको एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप बनाना है। देखो क्या क्या बनाना है डायग्राम, एक आपको डायग्राम बनाना है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप का, construction and working of an astronomical telescope and उसकी फिर मैग्नीफाइंग पावर। तो ये फुल फ्लेज 5 मार्क्स का क्वेश्चन है बेटा जो आपको करना है। ठीक है, तो this is the 5 marker. ठीक है, दिस इज द 5 मार्कर। तो अब बेटा ये जो, अ, क्वेश्चंस हैं अभी आपको लेक्चर्स के अंदर तो मिल ही जाएंगे। ठीक है, लेक्चर्स आपको जो मिलेगा रे optics का उसके अंदर आपको मिल जाएगा। ठीक है, व्हाट आई मैं यहाँ पर क्यों लेके आया हूँ इसको सवाल को, क्यों? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि what is very very important for your exam. So this is very important. So आपके पास नोट्स तो हैं ही सारे, ठीक है, you have proper notes of all the things, तो आप उसमें से इसको एग्जैक्टली कॉपी कर लेना एंड इसको अपने दिमाग में बिठा लेना। ठीक है, तो क्या क्या कॉपी करना है बेटा आपको, सबसे पहले आपको डायग्राम बनाना है। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, डायग्राम बनाना है, लेबल्ड डायग्राम बनाना है। ठीक है, एक लेबल्ड डायग्राम बनाना है। कैसे बनता है एक, लेट सपोज कि आपके पास यहाँ पर एक आपके पास एक ऑब्जेक्टिव लेंस है एंड यहाँ पर एक आपके पास क्या है, आई पीस है। देखो कंपाउंड माइक्रोस्कोप में क्या था, इसका उल्टा था, ऑब्जेक्टिव हमने छोटा बनाया था और आई पीस बड़ा, आई सॉरी हाँ ऑब्जेक्टिव छोटा बनाया था और आपका आई पीस बड़ा बनाया था। यहाँ पर क्या है, ऑब्जेक्टिव बड़ा बनेगा, ऑब्जेक्टिव बड़ा बनेगा एंड आई पीस क्या बनता है, देखो यहाँ पर छोटा बनता है। आई पीस कैसा बनता है, छोटा बनता है। क्लियर?
यहां पर अब देखो टेलीस्कोप का यूज क्या है, डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को लेके आना, ठीक है। डिस्टेंट ऑब्जेक्ट मतलब दूर की चीजों को देखते हैं। अब कोई चीज दूर से आती है तो मतलब उसकी रेज कैसे दिखती है, पैरेलल आती है। कैसे आती है, पैरेलल आती है। सो लेट सपोज कि यहां से एक पैरेलल रेज इस तरीके से आ रही है, ठीक है, इस तरीके से, like this. Clear. Now converging lens है तो क्या करेगा, कन्वर्ज करेगा, कर दे दो, तो ये रहा कन्वर्ज कर दिया इसने, लाइक दिस कर दिया कन्वर्ज इस तरीके से। तो ये बन जाती है इसकी पहली इमेज, यहां से ऐसे करके इमेज बन जाती है, ठीक है। एंड फिर लाइट रे यहां से जाती है और ऐसे करके निकल जाती है। क्लियर, इस तरीके से, इस तरीके से, ऐसे, ठीक। एक्सटेंड करोगे पीछे तो पीछे बन जाएगी, फिर एक ऐसे एक्सटेंड करोगे पीछे, ऐसे ऐसे एक्सटेंड करोगे पीछे, लाइक दिस, ठीक। अब यहां पर आपने बना लिया, ऑब्जेक्टिव बना लिया, आईपीस बना लिया, इस तरीके से बनता है। अब जब इनफाइनाइट से कोई चीज आ रही होती है तो उसकी जो इमेज बनती है वो कहां पर बनती है, वो इन जनरल हम लोग फोकस पे बनाते हैं। कहां बनाते हैं बेटा, फोकस पे बनाते हैं। तो हम लोग क्या कहते हैं इसको, कह देते हैं कि एफ नॉट पर बनी होगी कहीं पर, ठीक है, कहीं पर एफ नॉट पर बनी होगी, क्योंकि डिस्टेंट ऑब्जेक्ट के देखने काम आता है आपका टेलीस्कोप। टेलीस्कोप जो है वो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को देखने काम आता है, ठीक है। तो ये बन जाता है आपका एफ नॉट इस तरीके से। तो ऐसे ही आपको लेबल डायग्राम बनाना है, बस आपको रेज दिखानी है और आपको ऐसे करके बना लेना है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आपको क्या बताना है, कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन में क्या क्या बताओगे कि आपके पास भाई एक फोकल लेंस, दो आपने लेंस लिए, ठीक है, दो कन्वर्जिंग लेंस लिए, लेंस का नाम बताना कि दो कन्वर्जिंग लेंस लिए, एक के ऑब्जेक्टिव क्या, एक की फोकल लेंथ बड़ी होती है दूसरे वाले से, यानी कि एफ नॉट जो होती है वो बड़ी होती है किससे, एफ ई से, ठीक है। एंड उनके बीच में कुछ सेपरेशन होता है जिसको हम कहते हैं लेंथ ऑफ द टेलीस्कोप, ठीक है। तो यही सब कहानी है इसकी। देन आपको बताना है उसके बारे में, वर्किंग बतानी है उसकी, वर्किंग बतानी है, वर्किंग, वर्किंग में डायग्राम ही आपको एक्सप्लेन करना है बेसिकली। एंड उसके बाद आपको मैग्नीफाइंग पावर निकालनी है। तो वर्किंग और मैग्नीफाइंग पावर जो है वो कंबाइंड एक ही क्वेश्चन में, एक ही उसमें बन जाएगा। So working and magnifying power, calculation of this magnifying power, ये आपका एक ही में बन जाएगा, ठीक है, ये आपका एक ही में बन जाएगा। तो इसमें डेरिवेशन जो मैग्नीफाइंग पावर की है और वर्किंग की जो है वो एक ही में लिख देना, क्लियर। तो ये पांच नंबर का सवाल आपका ऐसे बनता है, ठीक है। Very important for this chapter, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। पांच मार्कर जो है वो इसी में से बनता है। एक ना एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट आपको गारंटीड आने वाला है एज अ फाइव मार्कर, ठीक है। तो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट आपको अगर लाइक फाइव मार्क्स सिक्योर करने हैं तो आप ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स को बहुत अच्छे से पढ़ लो, ठीक है। चलिए, what is the dispersive power, find the necessary condition for obtaining deviation without dispersion by the two thin prism. तो हमारे पास अब सवाल है कि व्हाट इज डिस्पर्सिव पावर क्या होती है, then find the necessary condition for obtaining deviation without dispersion by two thin films. तो पहले बात सारी चीज समझते हैं कि डिस्पर्सिव पावर क्या होती है, डेविएशन क्या होता है, डिस्पर्जन क्यों नहीं होना चाहिए, मतलब सारी चीज बात बात करते हैं।
सो स्टार्टिंग कुछ इस तरीके से है कि आपके पास यहाँ पर एक प्रिज्म है, लेट सपोज कि यहाँ से आपने लाइट रे से इंसिडेंट कराई एंड यहाँ से रिफ्रैक्शन हुआ और ये ऐसे करके बाहर निकल जाएगी इस तरीके से विद डिस्पर्जन, विद डिस्पर्जन। ये जो स्प्लिटिंग है, किसकी splitting? Splitting of this white light. ये जो व्हाइट लाइट की स्प्लिटिंग है इनटू इट्स कंपोनेंट्स, इसको हम लोग कहते हैं क्या? डिस्पर्जन, ठीक है। नाउ अब डेविएशन जो होता है वो आपको पता है कि mu minus one into A होता है। वॉयलेट का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो सबसे ज्यादा होता है, ठीक है, एज कंपेयर टू रेड का सबसे कम होता है। सो, इसका मतलब ये है कि ये जो डेविएशन आया है, ये जो डेविएशन आया है this is for the red, and ये जो डेविएशन होगा मैक्सिमम ये किसके लिए होगा? आपके वॉयलेट के लिए। किसके लिए? वॉयलेट के लिए। ना अगर ये रेड के लिए है, ये वॉयलेट के लिए है, तो यहाँ से आपको मिल गया डेविएशन। तो दैट मीन्स अब एक बात देखो, यहाँ से अगर मैं एंगुलर डिस्पर्जन की बात करूँ, किसकी? एंगुलर डिस्पर्जन, कितना एंगुलर डिस्पर्जन हुआ, एंगुलर डिस्पर्जन, तो that is given by delta V minus delta R. Clear? तो दैट मीन्स ये आ जाएगा mu V minus one into A, mu V minus one into A, and delta R क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा mu R minus one into A. तो दैट मीन्स यहां से आ जाएगा कितना, ये माइनस ए और माइनस ए प्लस के कैंसिल आउट हो जाएगा, so you will get mu V minus mu R into A, and this is your angular dispersion represented by theta, let suppose, ठीक है, थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं इसको, that is angular dispersion, that is mu V minus mu R into A. Clear? Now अब यहां पर देखो ये जो डेविएशन है ये रेड के लिए अलग है, वॉयलेट के लिए अलग है, और हमारे पास जो व्हाइट लाइट स्प्लिट के व्हाइट लाइट के जो कंपोनेंट्स हैं वो क्या है, दैट इज विबग्योर। तो इसका मतलब ये है कि अगर मैं इसका एवरेज निकालूं, मीन डेविएशन निकालूं, या फिर मैं यहाँ पे क्या निकालता हूं, मीन डेविएशन, तो that is mean deviation, mean deviation, mean deviation, mean deviation, delta M, delta M. Now delta M क्या होगा, ये हो जाएगा आपका mu mean minus one into A, क्योंकि डेविएशन क्या होता है mu minus one into A. तो यहां पर अगर मैं मीन डेविएशन की बात कर रहा हूं तो म्यू भी क्या लूंगा, मीन लूंगा, और म्यू किसका लेंगे अब, वॉयलेट का और रेड का, वॉयलेट का और रेड का। तो यहां पर आ जाएगा आपके पास that is mu V plus mu R by two minus one into A, and this is the refractive index जो आपके मीन का होगा, and this corresponds to this yellow light. ये किसके कॉरेस्पॉन्डिंग होता है, ये कॉरेस्पॉन्डिंग होता है आपके येलो लाइट के। तो ये बन जाता है mu Y minus one into A, and this is your mean deviation. Clear? This is your mean deviation, mu Y minus one into A. Clear?
नाउ ये जो आपका एंगुलर डिस्पर्जन है और ये आपका जो मीन डेविएशन है, इनका रेशियो अगर मैं ले लूं तो we get a new term and that term is known as dispersive power. So what is dispersive power? So dispersive power, dispersive power ये क्या हो जाएगा, इसको रिप्रेजेंट करते हैं ओमेगा से और ये हो जाएगा theta by delta mean. Theta की वैल्यू कितनी है, that is mu v minus mu r into a divided by delta m क्या हो जाएगा, mean deviation, that is mu y minus one into a. तो यहां से हम लोग इस माइनस ए से ए को कैंसिल कर देंगे तो यह आ जाएगा mu v minus mu r divided by mu y minus one, and this is the dispersive power. This is the dispersive power. Clear? Now अब हमें क्या चाहिए यहां पर, देखो अभी कह रहा है कि find the necessary condition for obtaining deviation without dispersion by two thin prism. दो थिन प्रिज्म के साथ मुझे कंडीशन चाहिए कि डेविएशन तो हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिस्पर्जन नहीं होना चाहिए, यानी कि नेट डिस्पर्जन इज जीरो। और डिस्पर्जन क्या है देखो, that is mu v minus mu r into a. So एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, यहां पर एक प्रिज्म लेते हैं इस तरीके से। लेट सपोज एक प्रिज्म मैंने यहां पर ऐसे लिया एंड एक दूसरा प्रिज्म जो है वो इसके साथ इस तरीके से रख देते हैं, दूसरा प्रिज्म जो है इस तरीके से इसके साथ रख देते हैं, लाइक दिस। जितना डिस्पर्जन इस ग्रीन वाले से आएगा उतना ही डिस्पर्जन रिवर्स डायरेक्शन में अगर इस पिंक वाले से आ जाए तो बेटा नेट डिस्पर्जन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सो लेट्स से इसके लिए जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस हैं वो क्या हैं, that is mu v, mu r and mu y. इसके लिए जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो क्या है, that is mu v dash, mu v dash, mu r dash and mu y dash. इसका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना है, ए है, एंड इसका यहां पर कितना है, दैट इज ए डैश है। क्लियर? नाउ जो नेट डिस्पर्जन होगा that is theta, that is equal to theta one minus theta two, theta one minus theta two. Why? Because जो डिस्पर्जन इससे आया होगा उसका अपोजिट हमें इसके चाहिए, तो क्या कर देंगे, नेगेटिव होगा, तो दैट मीन्स ये आ जाएगा कितना, mu v minus mu r into a, that is mu v minus mu r into a minus theta two क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा mu v dash minus mu r dash and इसका एंगल कितना है, that is a dash, and this will be equal to zero. This should be equal to zero. Why? Because हमें क्या करना है, हमें नेट डिस्पर्जन जीरो करना है। क्या करना है, नेट डिस्पर्जन जीरो करना है। Theta net This should be zero, this should be zero. Clear? So यहां से आ जाएगा क्या, that is mu v minus mu r into a, this will be equal to mu v dash minus mu r dash into a dash. Clear? And this is the condition for no dispersion, no dispersion with deviation. So deviation without dispersion की ये कंडीशन है, ठीक है, deviation without dispersion, this is the condition for deviation, deviation without dispersion, without dispersion. Clear? Clear? Next condition भी बन सकती है क्या, कि dispersion without deviation, dispersion without dispersion. ये कंडीशन क्या आती है हमारे पास, डेविएशन विदाउट डिस्पर्जन की, यानी कि डेविएशन तो आ जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिस्पर्जन नहीं आना चाहिए। तो हमने क्या करा, जो नेट डिस्पर्जन था, एंगुलर डिस्पर्जन था, उसको उठा के क्या कर दिया, जीरो कर दिया। अगर मैं कहूं कि यार नेट डेविएशन जीरो हो, डिस्पर्जन कितना भी होता रहे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो दूसरी कंडीशन क्या बन जाएगी, दूसरी कंडीशन बन जाएगी आपके पास dispersion, dispersion without, without deviation, यानी कि नेट डेविएशन जो है वो क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। Delta net that should be equal to zero. And ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा delta one minus delta two के। और डेल्टा वन कितना होगा, ये हो जाएगा mu y minus one into a minus mu y dash minus one into a dash and this is equal to zero. तो यहां से आप क्या लिखोगे, यहां से आप लिखोगे mu y minus one into a, this will be equal to mu y dash minus 1 into a dash, and this is the condition for your dispersion without deviation. Clear? तो ये कंडीशन हो जाएगी डिस्पर्जन विदाउट डेविएशन की, एंड ये कंडीशन हो जाएगी आपकी डेविएशन विदाउट डिस्पर्जन की। क्लियर एकदम? चलिए next, the image formed by the simple microscope is. तो सिंपल माइक्रोस्कोप की इमेज फॉर्मेशन कैसी होती है? अब सिंपल माइक्रोस्कोप कुछ नहीं है, क्या है, एक कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, क्या है, कॉन्वेक्स लेंस। एंड उस कॉन्वेक्स लेंस के लिए जो ऑब्जेक्ट रखा है वो पोल और फोकस के बीच में रखा है। एंड अगर आपका ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में होगा तो इमेज क्या बनती है, इमेज बनती है बेटा वर्चुअल इमेज बनती है। कैसी बनती है, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनती है। सो लेट सपोज कि आपके पास एक ऐसा लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस लाइक दिस, ये इसकी फोकस है, this is the focus, and जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ रखा हुआ है, ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में रखा हुआ है, पोल और फोकस के बीच में रखा हुआ है। तो यहां से जाएगा इस तरीके से, एंड एक कहीं यहां पे जाएगा इस तरीके से लाइक दिस। सो इसको जब पीछे एक्सटेंड करोगे इसको जब पीछे एक्सटेंड करोगे लाइक दिस, लाइक दिस, इस तरीके से, तो यहाँ इसकी इमेज बन जाएगी, यहाँ इसकी इमेज बन जाएगी, एंड यहाँ से आप इसको देख रहे होते हो, यहाँ से आप इसको देख रहे होते हो, ठीक है, लाइक दिस, ठीक है। नाउ अगर आप इसको यहाँ से ऐसे देख रहे हो तो देखो इमेज कहाँ बन रही है, this is the image and this is the object. तो कैसी इमेज बनी? वर्चुअल इमेज बनी। कैसी बनी? वर्चुअल बनी। कैसी बनी? इरेक्ट बनी, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है, और कैसी है? मैग्नीफाइड है। कैसी है? मैग्नीफाइड है। Clear? So virtual erect and magnified image बनाता है कौन? आपका सिंपल माइक्रोस्कोप। तो यानी कि ऑप्शन एक जो है वो हो जाएगा सही, that is virtual and erect. Clear? चलिए next, which of the following eye defects is removed by the convex lens? Convex lens से कौन सा आई डिफेक्ट रिमूव्ड होता है? तो बेटा कॉन्वेक्स लेंस किसके लिए काम आता है? हाइपरमेट्रोपिया, जिसका दूसरा नाम कौन सा है? फार साइटेडनेस। तो यानी कि correct answer is far sightedness. Diagram मैंने समझा दिया कैसे बनाते हैं पिछले क्वेश्चन के अंदर, ठीक, सवाल के अंदर देखा था हम लोगों ने कैसे इस तरीके से, ठीक है। एंड यहां पर हम लोग क्या कर देते हैं, यहां पर हम लोग लगा देते हैं अपना lens, convex lens like this, so that होता क्या है कि ये जो पैरेलल लाइटें जैसे आ रही हैं ये यहां ना कन्वर्ज करके कहां कन्वर्ज कर जाती हैं, अब यहां कर जाती हैं इस तरीके से, ठीक है, यहां कर जाती हैं। तो ये हमारा फायदा हो जाता है। तो इसलिए हम क्या लगाते हैं, एक कॉन्वेक्स लेंस लगाते हैं। तो दैट इज फार साइटेडनेस, या फिर इसका दूसरा नाम क्या है, that is hypermetropia, hypermetropia. Clear? Next, which of the following relation is correct for dispersive power? Dispersive power के लिए कौन सा रिलेशन सही है, अभी हमने निकाला था। तो dispersive power that is equal to mu v minus mu r, mu v minus mu r divided by mu y minus one. Clear? This is your dispersive power. तो कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन एक जो है वो सही हो जाएगा, ठीक है। डेरिवेशन मैंने करा दिया अभी थोड़ी देर पहले ही। Next, velocity of the light in vacuum is c, its velocity in glass will be. तो ग्लास के अंदर वेलोसिटी कितनी होगी? Again definition, definition based question है बेटा। सो म्यू क्या होता है? That is equal to c by v. तो वी क्या हो जाएगा? That is c by mu. तो यानी कि सी अपॉन म्यू कितना है? थ्री बाई टू, तो टू ऊपर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा टू सी बाई थ्री। तो यानी कि कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन टू जो है वो हो जाएगा सही। एकदम हलवा सवाल आ रहे हैं, ऐसे सवाल आएंगे बस, तो टेंशन ना लो बिल्कुल भी। optics बहुत आसान होने वाला है, मजा आने वाले हैं optics पेपर करके, ठीक है।
Next, the length of the astronomical telescope for the normal adjustment is, तो नॉर्मल एडजस्टमेंट का मतलब इमेज इन्फिनिटी, इमेज इन्फिनिटी पे, इमेज अगर इन्फिनिटी पे बनेगी तो होता क्या है, इस तरीके से होता है कि यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव हो गया, यहाँ पर आपका आईपीस हो गया, यहाँ से लेंथ आती है इस तरीके से, ठीक है। डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को देखने का काम आ रहा है तो यहाँ से तो ऑलरेडी कैसे आ रहा है, वो पैरेलल आ रहा है इस तरीके से, कन्वर्ज करता है कहीं यहाँ पर लाइक दिस इस तरीके से, ठीक है। ये बन जाती है उसकी इमेज कहाँ पर, एफ नॉट पर, एंड ये इस तरीके से रखा हुआ होता है सच दैट ये डिस्टेंस कितना होता है, एफ ई। क्यों? क्योंकि जब ये ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगा इसके लिए तो यहाँ से इसकी कैसे जाएगी, इसके पैरेलल जाएगी इस तरीके से, इसके पैरेलल बनती है इस तरीके से। Clear? Infinite normal adjustment, final image क्या बनती है, इन्फिनिटी पे, final image at infinity, normal adjustment, final image at infinity. So infinity पे बनेगी, कब बनेगी, जब ये डिस्टेंस कितना होगा, एफ ई। तो ये टोटल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा लेंथ, तो दैट मींस ये बन जाएगा आपका लेंथ कितनी हो जाएगी, that is F naught plus F E. कितना हो जाएगा, F naught plus F E. तो दैट मींस कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन चार जो है एकदम सही हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। चलिए next, the focal length of eye lens of a healthy man is, एक सही सलामत आदमी के लिए, स्वस्थ आदमी के लिए आँख की फोकल लेंथ कितनी होती है? बेटा बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये जो पच्चीस सेंटीमीटर है इसको मत लगा के आ जाना, this is nothing but least distance of distinct vision, least distance of distinct vision. और ये वेरिएबल होता है, ये वेरिएबल होता है, वेरिएबल मतलब कि छोटे बच्चों के लिए और कम होता है डिस्टिंक्ट विजन, क्योंकि अभी भी आप छोटे होगे तो आप क्या करोगे, आप कहोगे सर मैं तो ऐसे पास से भी पूरा पूरा देख पा रहा हूँ, पच्चीस सेंटीमीटर कम से भी एकदम साफ देख पा रहा हूँ, तो क्या ये तो गलत हो गया? नहीं बेटा, छोटे बच्चों में कम होता है, ये आठ से दस सेंटीमीटर भी जाता है, सात सेंटीमीटर छह, सात से आठ सेंटीमीटर के आसपास भी होता है छोटे बच्चों के अंदर, एंड बड़े होते होते उम्र के साथ ये बहुत दूर भी चला जाता है, पच्चीस से पचास भी हो जाता है, सौ भी हो जाता है, ठीक है। So this is nothing but least distance of distinct vision. और लेकिन आपसे ये नहीं पूछा है कि आप कितनी पास से साफ साफ देख सकते हो, ये नहीं पूछा है आपसे, आपसे पूछा है क्या फोकल लेंथ क्या होगी इस आई लेंस की, फोकल लेंथ, फोकल लेंथ। तो बेटा focal length is in general होती है वन पॉइंट सेवन सेंटीमीटर से लेके वन पॉइंट टू एट के आसपास, यानी अप्रोक्सीमेटली टू के आसपास, ठीक है। सो नियर अबाउट वन पॉइंट सेवन से वन पॉइंट एट सेंटीमीटर के आसपास होती है। सो सबसे क्लोजेस्ट रास्ता कौन सा है, दैट इज टू सेंटीमीटर, तो यानी कि ऑप्शन टू आपका सही हो जाएगा। So these are the some question जो आपके फैक्चुअल बेस्ड सवाल हैं, ठीक है, इनका कोई वो नहीं है कि आप इसको वेरीफाई करने बैठोगे, ठीक है। तो दिस इज फैक्चुअल बेस्ड सवाल, ठीक है, फैक्ट बेस्ड है।
Next, interference of light is the redistribution of which of the following physical quantities. कौन सी फिजिकल क्वांटिटीज का यहाँ पर रीडिस्ट्रीब्यूशन होता है? Redistribution of physical quantities. तो इंटरफेरेंस पता क्या है, इसका दूसरा नाम पता क्या है? It is redistribution of energy. It is redistribution of energy, redistribution of energy, nothing else. क्योंकि कई बार सवाल ये भी आता है मन में कि यार सर एक बात बताओ, कहीं पर वो डार्क फ्रिंज बन गया, वहां पर तो एनर्जी है नहीं, कहीं पर ब्राइट फ्रिंज बन गई, तो क्या हम लोग एनर्जी को खा गए, एनर्जी को हमने खत्म खत्म कर दिया? जो हम स्टेटमेंट कहते थे कि energy is neither energy can neither be created nor be destroyed, तो क्या वो स्टेटमेंट खत्म हो गई? नहीं बेटा, ऐसा नहीं हुआ, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ, ठीक है। एनर्जी बस रीडिस्ट्रीब्यूट हुई है उस सिस्टम के अंदर, जो डार्क फ्रिंज वाले जहां पे बन रही, जो एनर्जी वहां पर थी वो ब्राइट वाले को चली गई, इसलिए वो ब्राइट हो गया, बस इतना ही हुआ है। एनर्जी रीडिस्ट्रीब्यूट हुई है इस तरीके से कि एक जगह पर नहीं है, एक जगह पर है, ठीक है, एक जगह पर नहीं है, एक जगह पर है। तो दिस इज नथिंग बट और कुछ नहीं है, एनर्जी का रीडिस्ट्रीब्यूशन है। और अब एनर्जी रिडिस्ट्रीब्यूशन में स्पीड का कोई लेना देना है क्या? स्पीड से कोई लेना देना है क्या? नहीं, स्पीड तो छोड़ दो, स्पीड तो छोड़ दो। लाइट के अंदर फ्रीक्वेंसी चेंज होती है क्या? इंटरफेरेंस के अंदर एक लाइट भले ही कुछ भी हो रहा हो, उसकी क्या फ्रीक्वेंसी बदलेगी क्या? सोर्स तो सेम है, सोर्स को तो बदला नहीं, जब सोर्स नहीं बदला तो फ्रीक्वेंसी नहीं बदलेगी, तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी भी नहीं होगा आंसर। वेवलेंथ, वेवलेंथ बदली जाएगी, वेवलेंथ बदली जाएगी क्या? नहीं। Intensity will change. Dark fringe पे क्या होती है? कम होती है, ब्राइट पे ज्यादा होती है, ठीक है, डार्क पे कम होती है, ब्राइट पे ज्यादा होती है। इंटेंसिटी विल चेंज। और एनर्जी को आप क्या लिख सकते हो, इंटेंसिटी को क्या लिख सकते हो? That is energy per unit area per unit time, ऐसे भी तो लिख सकते हो, energy per unit area per unit time. Clear? तो इसका मतलब एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन जो है, रिडिस्ट्रीब्यूशन जो है, वो बेसिकली इंटेंसिटी से रिलेट कर सकते हो आप। इंटेंसिटी वहां पर रिडिस्ट्रीब्यूट होती है, ठीक है, इंटेंसिटी वहां पर रिडिस्ट्रीब्यूट होती है, ठीक है। Next, which of the following is the correct for the refractive index of a mean color, that is yellow color. Yellow color जो आपका मीन कलर है इसके लिए कौन सा सही होता है? तो बेटा विबग्योर, विबग्योर एंड इस डायरेक्शन में वेवलेंथ बढ़ेगी, इस डायरेक्शन में म्यू बढ़ेगा, तो बीच में कहीं पर हम लोग क्या करते हैं, एवरेज निकाल देते हैं। So mu mean, mu mean this is equal to mu yellow and ये किसके बराबर होगा, एक्सट्रीम एंड्स के, यानी कि वॉयलेट और रेड के एवरेज के, तो यानी कि mu V plus mu R बटा दो। क्लियर? तो दैट मीन्स कौन सा दिख रहा है ऐसा, ऑप्शन वन आपको ऐसा दिख रहा है, ठीक है, clear. Next, power of a parallel sided glass slab is, अब पावर किसकी, वो भी पैरेलल साइड ग्लास स्लैब की। ये रहा पैरेलल साइड ग्लास स्लैब, क्या किसी के मन में कभी सवाल आया कि सर ये लेंस क्यों नहीं है, हम इसको ग्लास स्लैब की तरह क्यों पढ़ते हैं, इसको लेंस क्यों नहीं कहते हैं, लेंस क्यों नहीं कह देते इसको? है तो वही ना, होता तो इसके अंदर भी वही है, रिफ्रैक्शन ही होता है, लेंस की वजह से भी होता है, तो इसको लेंस क्यों नहीं कह देते? दोनों प्लेन सरफेस के लेंस क्यों नहीं कहा इसको? ऐसा नहीं कहा बेटा, क्योंकि उसका एक सरफेस, लेंस के लिए कंडीशन यही होती है कि आपका एक सरफेस कर्व होना चाहिए, मैंडेटरी है, एक सरफेस कर्व होना मैंडेटरी है, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। अच्छा, लेकिन मैं उसको उसी थ्योरी से प्रूफ करके बताता हूँ आपको, उसी थ्योरी से, ठीक है, जो लेंस की थ्योरी है। लेंस की थ्योरी क्या कहती है? That is one by F, this is equal to mu minus one into one by R one minus one by R two. ये भी प्लेन है, ये भी प्लेन है, तो इसका आर कितना इनफाइनाइट, इसका आर कितना इनफाइनाइट, इसका आर कितना इनफाइनाइट। अगर दोनों को इनफाइनाइट रख दूँगा तो क्या हो जाएगा, mu minus one into one by infinity minus one by infinity, तो ये हो जाएगा zero, this is equal to one by F. और वन बाई एफ क्या होता है? पावर। वन बाई एफ क्या होता है? पावर। वन बाई एफ क्या होता है? Power. Clear? So that means power कितनी आ रही है? पावर आ रही है जीरो। पावर आ रही है कितनी? जीरो। तो अब ये भी पूछ रहा है power of a parallel side slab पूछ रहा है, तो दैट मींस क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। So power is zero and focal length is infinite. Power is zero and focal length is infinite. Clear? एकदम आसान, समझ में आया? Next, angular dispersion is equal to, angular dispersion किसके बराबर होता है? दैट इज थीटा की बात कर रहा है ये, यानी कि delta V minus delta R के बारे में बात कर रहा है, तो यानी कि mu V minus one into A minus mu R minus one into A, तो दैट मीन्स ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा mu V minus mu R into A, and this is your angular dispersion. ठीक है, तो यानी कि ऑप्शन वन आपका हो जाएगा एकदम सही। क्लियर? ये सब समझा चुका हूं मैं, इसलिए बार बार जल्दी जल्दी करा रहा हूं इसको। ठीक है, next, which of the following correct for astronomical telescope? मैंने अभी बताया था आपको एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप के लिए कौन सी कंडीशन होती है, ऑब्जेक्टिव जो होता है वो क्या होता है, बड़ा होता है as compare to your eyepiece, तो यानी कि ऑप्शन द्वितीय जो है वो हो जाएगा एकदम सही। ठीक है, नेक्स्ट, अभी चार सवाल ऐसे बेसिक सवाल, छोटे छोटे बेसिक सवाल जो हैं जो आपको पता होने चाहिए क्या होते हैं। ठीक है, तो इसको लिख के लाए हैं। तो राइट ब्रूस्टर लॉ, ब्रूस्टर लॉ क्या होता है, डेफिनेशन लिख लेना पूरी प्रॉपर। एक वो एंगल, एक अनपोलराइज्ड लाइट को एक पोलराइजर के ऊपर इस तरीके से इंसिडेंट कराओ सो that कि वो जो लाइट निकले वो क्या हो जाए, कंप्लीटली प्लेन पोलराइज्ड लाइट हो जाए। So angle of incidence at which a unpolarized light becomes completely polarized after passing through a polarizer. तो दैट मीन्स उस कंडीशन में क्या होता है, उस कंडीशन में होता है that is tan theta p and this is equal to mu, this is equal to mu. Clear? So what is Brewster law?
What is Brewster law? Brewster law कहता है क्या कि वो एंगल जहां पर एक अनपोलराइज्ड लाइट को पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर टकराया जाए तो एक लाइट जो मिलेगी आपको क्या मिलेगी, कंप्लीटली प्लेन पोलराइज्ड लाइट मिलेगी, ठीक है। This is Brewster law. तो यहां पर थीटा पी क्या है, theta P is angle of polarization, angle of polarization. Clear? Next, write two essential condition for the constructive disturbance, constructive interference, sorry, ठीक है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। अब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्या होगा बताओ? पहली कंडीशन क्या होनी चाहिए? पहली कंडीशन मोनोक्रोमैटिक होनी चाहिए। दोनों लाइट जो आपकी मिल रही है वो क्या करनी चाहिए? मोनोक्रोमैटिक होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? मोनोक्रोमैटिक होनी चाहिए, ठीक है। एंड दूसरी कंडीशन, लाइट रेज जो है वो आपके एमिट करनी चाहिए कॉन्टिन्यूअसली। और जो सोर्सेज हैं वो लाइट को जो एमिट करेंगे वो कॉन्टिन्यूअसली एमिट करने चाहिए। Light should emit be continuously, continuous emission of the light, continuous emission of a light, of a light. Clear? Light का कॉन्टिन्यूअस एमिशन होना चाहिए, ठीक है। Next, what do you mean by the power of accommodation of a eye and write necessary condition for the total internal reflection of a light? तो दो सवाल और हैं आपके पास ये, ठीक है। So what do you mean by power of accommodation? बेटा जैसे मैं लिख रहा हूं ना, आपको ऐसे लिख के नहीं आना है। These are the two marker question, ठीक है। ये क्या है? टू मार्क्स के क्वेश्चन है, जो आपके टू मार्कर बनते हैं ना, इंपॉर्टेंट टू मार्कर्स जो बनते हैं, ये वो क्वेश्चन है। तो आपको एज इट इज लिख के नहीं आना जैसे मैंने लिखा हुआ है, ये तो आपको समझा रहा हूँ कि यार होता क्या है बस ये, ठीक है, ये होता क्या है मैं वो समझा रहा हूँ, ठीक। ब्रूस्टर लॉ क्या होता है, दो कंडीशन क्या होती हैं, ये सब। लेकिन आपको तो पूरा प्रॉपर लिख के आना है ना, जैसे एग्जाम में लिख के आते हैं, थ्योरी लिख के आते हैं, तो कैसे लिख के आओगे आप? लिख के आओगे द ब्रूस्टर लॉ क्या कहता है, when an unpolarized light is incident on a polarizer at a particular angle, it becomes the completely plane polarized and that angle is known as angle of polarization. That is Brewster law, khatam, ठीक है। And this law is known as Brewster law, खत्म बात। Then you will write next, write two essential condition for the constructive interference. तो दो essential condition क्या है constructive interference की? The light rays which are going under interference must be monochromatic, पहली statement. दूसरी statement, the source that emits the light should emit the light continuously. So there should be a continuous emission of light through this, uh, source. Clear? तो ऐसे आप दो कंडीशन ऐसे लिख के आओगे, तो ऐसे प्रॉपर आंसर लिख के आओगे तो आपको मार्क्स मिलेंगे, ऐसे लिख के आ जाओगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, <laughs> ठीक है, ऐसा तो कुछ नहीं मिलेगा, ठीक। So write the necessary condition for the total internal reflection of the light. तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए क्या कंडीशन है? सो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए कंडीशन क्या है कि आपकी लाइट रेज जो है वो कैसे जानी चाहिए बेटा, वो आपकी जानी चाहिए डेंसर से रेयर मीडियम में, ठीक है। ये दिस इज डेंसर मीडियम, ये रेयरर मीडियम, एंड एंड कंडीशन क्या है? Write necessary condition for the total internal reflection. तो पहली कंडीशन क्या हो जाएगी? Light should go from denser to rare, denser to rarer. Second, angle of incidence should be greater than this critical angle. Angle of incidence जो है वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए। एट क्रिटिकल एंगल क्या होता है? उस पर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 होता है, लेकिन हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए टी आई आर चाहिए। तो इसका मतलब आपका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होना चाहिए वो इस क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल आपके यहाँ पर होते हैं, ठीक है। तो ये दो कंडीशन आपको लिखनी है, और कोई कंडीशन इसकी है भी नहीं सच कोई कि आपको लाइक टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए क्या कंडीशन है, डेंसर से रेयर में जाना चाहिए और एंगल जो है वो क्रिटिकल एंगल से ज्यादा होना चाहिए, बस सिंपल, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ सवाल आपको मिलेंगे दो नंबर के अंदर जो आपके बहुत बेसिक बेसिक सवाल होंगे, ठीक है। तो डेफिनेशंस, बेसिक सवाल, फंडामेंटल किसी भी चीज के पीछे जो है ना वो आपको आना चाहिए, ठीक है। Next, establish the formula for the thin lens given below. This is the derivation again, this is the derivation, ठीक है। फाइव मार्कर, ठीक है, पाँच मार्कर डेरिवेशन है, ठीक है। इसके ऊपर साथ में एक सवाल भी दे देगा, क्या देगा कि भैया पूरा पांच, पांच माइनस पांच मार्क्स सवाल बन गया। तो थिन लेंस के लिए देखो क्या होता है कि आपके पास एक ऐसा लेंस है, लेट सपोज, ठीक है, ऐसा एक लेंस है, यहाँ पर आपकी इसकी एक्सिस है, यहाँ पर आपके पास ऑब्जेक्ट है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट है इस तरीके से, एंड लाइट रे यहाँ पर आके कहीं ऐसे करके बना देती है इमेज, सिंपल ऐसा कुछ नॉर्मल बेसिक सी बात है ये, ठीक है, ऐसी बेसिक सी बात। लेकिन एक्चुअल में इसका डेरिवेशन अगर करा जाए तो देखो क्या हुआ होगा, ये आपके पास एक सरफेस है स्फेरिकल सरफेस लाइक दिस, ये आपके पास एक दूसरा स्फेरिकल सरफेस है इस तरीके से। तो अगर मैं पहले स्फेरिकल सरफेस की बात करूं इसके लिए तो देखो क्या होगा, यहां पर आपके पास एक ऑब्जेक्ट है ओ, यहां से एक लाइट रे ऐसे जाएगी एंड ये इसकी नॉर्मल जो है वो कहीं यहां पर इससे ऐसे सेंटर पर टकरा रही होगी, ठीक है, दिस सेंटर सी वन, तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या हो जाएगा, लेट से R one, radius of curvature क्या हो जाएगा, लेट से आर वन, एंड, एंड ये क्या होगा, ये कहीं यहां पर ऐसे करके इमेज बना रहा होगा इस तरीके से, ठीक है, ये कहीं यहां पर इसकी इमेज बना रहा होगा लेट से आई वन, एंड कितना डिस्टेंस, ये डिस्टेंस मान लेते हैं कितना, दैट इज वी वन, ये डिस्टेंस मान लेते हैं कितना, वी वन, क्लियर। तो ये बन जाएगी कंडीशन, ठीक है। क्या लिखेंगे, हमें स्फेरिकल रिफ्लेक्शन का फॉर्मूला पता है, रिफ्रैक्शन स्फेरिकल सरफेस क्या होता है, that is N two by V minus N one by V, N by by U, this is equal to N two minus N one by R. ये होता है किसका formula, refraction through the spherical surface. Let suppose कि यहां से आ रहा है ये, यहां से मीडियम ऑब्जेक्ट जो है वो एन वन में है एंड इसका मीडियम, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, दैट इज एन टू है, कितना है, एन टू है। सो यहां पर आ जाएगा मीडियम किसमें इमेज बन रही है एन टू, डिस्टेंस कितना आ रहा है V one, distance V one minus इसका कितना है N one divided by object distance, let से मान लेते हैं कितना है यू, तो ये आ जाएगा by u. This will be equal to N two minus N one and radius of curvature कितना है आर वन, तो by R one. This is the first equation. Clear? This is the first equation. ऐसे ही अगर मैं सेकंड पार्ट को देखूं तो ये जो आपका सेकंड पार्ट है इस तरीके से लाइक दिस, ये वाला जो पार्ट है इसको देखूं तो क्या होगा, ये आपका सेकंड पार्ट लाइक दिस इस तरीके से, ठीक है। एंड यहां से लाइट रे, ये वाली जो लाइट रे है जो यहां से ऐसे करके आ रही होगी वो इस पर टकराएगी, वो इस पर टकराएगी लाइक दिस, इस तरीके से, इस तरीके से टकराएगी। एंड इसका जो सेंटर है वो कहीं यहां पर बन रहा होगा, नॉर्मल ये रही, this is the centre C two, and ये रेडियस होगा कितना curvature, that is R two, and, and ये कहीं यहां बन जाएगा, एंड यहां पे कहीं ये इमेज बना लेगा लाइक दिस, इस तरीके से, फाइनल इमेज, फाइनल इमेज। और ये होगी जो इसका ये वाली जो इमेज है आई वन, जो इस वाले सेकंड सरफेस के लिए क्या काम कर रही होगी, ऑब्जेक्ट का काम कर रही होगी। सो ये आई वन जो है वो किसका काम कर रही है, वो ऑब्जेक्ट का काम कर रही है, किसके लिए, सेकंड सरफेस के लिए, तो वो रहा ये आई वन। सो ये बन जाएगा आपका डिस्टेंस दैट इज वी वन, ये बन जाएगा distance that is V one, and ये बन जाएगा final distance that is V. Clear? अब क्या होगा, अब आपका ऑब्जेक्ट काउंट किसमें होगा, ये काउंट होगा कि भाई आपका एन टू से आ रहा है और इमेज किसमें बन रही है, इमेज बन रही है एन वन में, इमेज किसमें बन रही है एन वन में। तो बस लगा दो फिर से स्फेरिकल फॉर्मूला, तो ये हो जाएगा इमेज किसमें बन रही है अब की बार, इमेज बन रही है एन वन में, तो एन वन बाई डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस इज वी माइनस इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है एन टू, डिस्टेंस कितना है V one, so N two by V one, this will be equal to N one minus N two by radius of curvature कितना है दैट इज आर टू। क्लियर? अब ये हो गई आपकी सेकंड इक्वेशन। इन दोनों को ऐड कर दो, ये फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को ऐड कर दो। So add one and two, add one and two, so add, add one and two, इनको ऐड कर दो। तो जब इनको ऐड करोगे तो देखो क्या होगा, N two by V one और minus N two by V one cancel out, क्या बचेगा N one by U minus का, और यहां से एन बाई बाई वी, तो यहां से काम करते हैं एन वन कॉमन ले लेते हैं, एन वन कॉमन लो तो ये बचेगा one by V minus one by U, this will be equal to, this will be equal to, यहां पर है आपके पास N two minus N one by R one, यहां पर आपके पास है N one minus N two by R two, तो यहां पर हो जाएगा क्या आपके पास N two, N two N two minus N one by R one. अब अगर मैं यहां से एक नेगेटिव साइन कॉमन ले लेता हूं तो क्या बन जाएगा N two minus N one, so ये बन जाएगा माइनस का N two minus N one by R two. Clear? Now अब यहां पर एन वन को उधर ले जाते हैं और R N two minus N one common ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा one by V minus one by U, this will be equal to N two minus N one upon N two, and यहां बचेगा आपके पास one by R one minus one by R two. Clear? So ये हो जाएगा, ये सॉरी एन वन है यहाँ पर, this is N one, this is N one, तो ये आ जाएगा कितना, that is N two by N one, N two by N one minus one into one by R one minus one by R two, and this will be equal to one by V minus one by U. Clear? Now अब यहां पर आपको एक कंडीशन यूज करनी पड़ेगी, लिमिटिंग कंडीशन, क्या कि व्हेन, व्हेन यू आपका इनफाइनाइट हो, यानी कि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर हो, तो इमेज क्या बनती है, फोकस पर। अगर यू इन्फिनिटी पर होगा तो इमेज क्या बनेगी, फोकस पर। तो इसका मतलब I can write one by F minus one by infinity, this will be equal to N two minus N one minus one and one by R one minus one by R two. So ये बन जाएगा आपका वन बाई एफ, क्योंकि ये तो हो जाएगा जीरो, तो ये बचेगा N two minus N one minus one into one by R one minus one by R two. Clear? So ये बचेगा आपका फॉर्मूला थिन लेकर लेंस का। ठीक है, थिन लेंस के लिए ये फॉर्मूला आता है, that is one by F equal to N two by N one minus one into one by R one minus one by R two. Clear? यहीं से बेटा आपका लेंस फॉर्मूला भी डिराइव हो जाता है। बस इस कंडीशन को देखो, अब ये कंडीशन और ये कंडीशन मैच कर रही है क्या? ये फॉर्मूला और ये साइड मैच कर रही है। इधर क्या है वन बाई एफ, इधर क्या है one by V minus one by U. तो इसको अगर मैं कह देता हूं लेट से थ्री इक्वेशन एंड इसको कह देता हूं फोर्थ इक्वेशन, तो from, from three and four, from three and four क्या लिखूंगा, I will write one by F, this will be equal to one by V minus one by U. Clear? और ये बन जाता है आपका लेंस फॉर्मूला। क्लियर? तो दोनों डेरिवेशन एक ही साथ हो जाती है, ये this is the lens maker formula, this is the lens formula, ठीक है, ऐसे कह देते हैं इसको। क्लियर? यही पूछवाया था हमसे, यहाँ पे यही करवाया था, one by F equal to mu minus one into one by R one minus one by R two. Clear? चलिए next, to remove hypermetropia lens use this. ये तो कितनी बार सवाल आ गया। हाइपरमेट्रोपिया रिमूव करने के लिए क्या यूज करते हैं बेटा? कॉन्वेक्स लेंस यूज करते हैं। फार साइटेडनेस किस लिए? फार साइटेडनेस भी कहते हैं इसको, तो क्या यूज करते हैं इसके लिए? Convex lens.
Next, optical fibre communication is based on which of the following phenomena? Optical fibre किस पे बेस करता है बेटा? ये काम करता है आपके टीआईआर के ऊपर। किसके ऊपर? टीआईआर के ऊपर। अंदर वाले का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन, बाहर वाले का refractive index mu two. Condition क्या होती है? Mu one is greater than mu two. यहां से लाइट रे ऐसे एंटर करती है, यहां पे टकराने के बाद उसका हो जाता है टीआईआर और वैसे करके चलती जाती है। Clear? So there is very negligible amount of loss. ठीक है, तो दैट मींस कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन वन आपका हो जाएगा सही, that is TIR. Clear? तो बच्चों इसी के साथ हमारा optics का प्रीवियस ईयर सेशन होता है समाप्त। So I hope, I guess मैंने सारे optics के जो सवाल थे वो मैंने कवर कर लिए हैं, जितनी डेरिवेशन थी यहाँ पे वो सब कवर कर ली हैं। ठीक है, आपको लिखना सिखा दिया है, बताना सिखा दिया करना कैसे है, एंड जो भी थोड़ी बहुत जो एक्स्ट्रा बातें थी वो भी सब कर ली है। ठीक है, सो बेटा आई होप आप सब यहाँ तक बने रहे। तो thank you, thank you watching, thank you for watching till the end. And again सवाल वही है कि हाउस द जोश बच्चों। ठीक है, थोड़ा जोश को बरकरार रखना, दो तारीख है पेपर आपकी, सो इट्स डी डे टाइम, साल भर की मेहनत है एंड एक एग्जाम है। ठीक है, साल भर की मेहनत और एक एग्जाम, सो जोश मस्ट बी हाई। ठीक है, कंप्लीट फोकस, सब चीज़ों से दूर एकदम, सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई पर फोकस करें। ठीक है, सो बेटा पढ़ते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।